Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। पहले जल्दी से जरा कंफर्म करो, क्या मेरी आवाज हर एक बच्चे तक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से, बहुत ही सही तरीके से मुझे आप देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं? क्योंकि आज का जो सेशन होने वाला है जोश से भरा हुआ, बहुत मजा आने वाला, एक अलग लेवल का फील आएगा आपको, बिकॉज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं the most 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 expected question जो mhtcet 2024 के लिए बन सकती है। अगर आप Halogen Derivative के क्वेश्चंस को देखेंगे तो आपको खुद लगेगा कि यार ये जो क्वेश्चन सर दिखा रहे हैं हमको, ये पिछले साल, उसके पिछले साल, उसके पिछले साल आए हुए हैं, लेकिन 2024 में भी ऐसे ही कुछ घुमा घुमा के पूछा जाएगा। आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। अगर आज का लेक्चर आप देख लेते हो तो गारंटी दे सकता हूं कि आप इस चैप्टर में कई लेवल तक का जो एमसीक्यू mhtcet में आता है उसे आप एकदम आराम से टैकल कर लेंगे। क्या मेरी आवाज आ रही है? सारे बच्चे एक बार क्लियर कर दो, क्या बात है। यस, थैंक यू बच्चे, थैंक यू। पहले तो आप इस लिंक को जो इस समय YouTube पे चल रहा है वीडियो जिसे आप देख रहे हो, अपने कॉलेज के ग्रुप में, अपना जो भी ग्रुप है उसमें शेयर कर दो, क्योंकि बहुत मजा आने वाला है, एक अलग लेवल का फील आएगा। यस, तो भाई eklavya 4.0 के अंदर mhtcet 2024 का कल हमने एक आपको ट्रेलर दिखाया था कि भाई क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। कुछ ऑर्गेनिक लिया था, कुछ इनऑर्गेनिक लिया था, कुछ क्वेश्चन हमने फिजिकल के लिए थे मजेदार तरीके से। थोड़ा सा मैंने आपको ओरिएंटेशन में बताया कि पेपर कैसे होता है, कितने मार्क का होता है, क्या टाइमिंग मिलती है, कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कैसे आपको मेंटेन करना है, वो सारी चीजें हमने डिस्कस की थी। और आज क्या करने वाले हैं सर? आज हम बात करने वाले हैं एक स्पेसिफिक चैप्टर की जिसके अंदर हम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लेकर आए। देखो क्वेश्चन के थ्रू क्या होने वाले हैं, कंसेप्ट्स ऑफ पीवाईक्यू, जिसका मतलब कि जो पीवाईक्यूज होने वाले हैं वो तो हम सॉल्व कराएंगे ही, लेकिन उसके कंसेप्ट को भी बताते चलेंगे कि हर एक पीवाईक्यूज में क्या कंसेप्ट अप्लाई हो रहा है, जिससे कि आपको कहीं ना कहीं ये समझ में आ जाए कि यार अच्छा इस पीवाईक्यूज में ये कंसेप्ट है तो एक कंसेप्ट आपका प्रिपेयर हो गया है, इस पीवाईक्यूज में ये कंसेप्ट है तो एक नया पीवाईक्यूज लेने की वजह से आपको एक नया कंसेप्ट समझ में आ गया। अगर आपको बोले सर हमको पूरा स्टार्टिंग से बताओ, डिफाइन हैलोजन वहां से पढ़ाओ सर, तो बच्चे उसके लिए आप eklavya 1.0, 2.0, 3.0 प्लेलिस्ट जो है बच्चा हमने उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल के रखी हुई है, वहां पर जाकर आप जो है कि ले सकते हैं, वहां से देख सकते हैं। और आपको लग रहा है कि सर हमको वो सारी चीजें हमको यहां पर लाके दो, तो उसके लिए हमारा टॉपर प्रो बैच है जहां पर हम हर एक चीज डिटेल में करवा रहे हैं, बहुत सारे एमसीक्यू भी सॉल्व करवा रहे हैं, तो वो सारी चीजें आपको टॉपर प्रो बैच के अंदर भी मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस बड़े ही प्यारे से बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर को। चैप्टर का नाम है Halogen Derivatives.
Halogen Derivatives दिखाई दे रहा है? यस सर। सबसे पहले थोड़ा सा मैं हल्का आइडिया दूंगा कि जो मेजर, मेजर जो क्वेश्चन होते हैं, जो मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चंस होते हैं बच्चा, मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चंस कहां से निकलते हैं, किस टॉपिक पर निकलते हैं। मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन अगर आप देखेंगे ना तो कोई एक सिलेक्टेड टॉपिक होता है जहां से पूछा जाता है। Halogen डेरिवेटिव अगर मैं बात करूं तो अगर आप Halogen डेरिवेटिव की बात कर रहे हो, अगर आप बात कर रहे हो Halogen डेरिवेटिव की, ध्यान देना बच्चा, अगर आप बात कर रहे हो एक स्पेसिफिक चैप्टर की कि सर Halogen डेरिवेटिव जो चैप्टर है उसमें से मेजर क्वेश्चन कहां से आते हैं, तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि प्रिपरेशन, जो Halogen डेरिवेटिव का जो प्रिपरेशन है पूरा वो, और केमिकल रिएक्शन एकदम थरली प्रिपेयर कर लो। केमिकल रिएक्शन को एकदम बढ़िया से प्रिपेयर कर लो। कोई भी ऑर्गेनिक का अगर आप एमसीक्यू देखेंगे ना तो आप 99% पाएंगे, 99% पाएंगे कि उसका रिएक्शन से क्वेश्चन काफी निकला हुआ है। इसके अलावा सर क्या, इसके अलावा प्रिपरेशन तो आपने कर लिया अच्छे से, केमिकल रिएक्शन कर लिया, अब इस चैप्टर के अंदर जो खास निकलता है वो होता है बच्चा आपका S N one S N two mechanism, बहुत खास S N one and S N two mechanism, इसके ऊपर क्वेश्चन आपको निकलता हुआ दिखाई देगा। S N one S N two के ऊपर क्वेश्चन, मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चंस आपको इसमें से निकलता हुआ दिखाई देगा। समझ में आया? इसमें से निकलता हुआ दिखाई देगा। समझ में आ रहा है मैंने क्या बोला? तो अपने दिमाग में, अपने जहन में एकदम सेट कर लो कि अगर आप ऑर्गेनिक से डील कर रहे हो और ऑर्गेनिक में आपने जो बोल रहा हूं वो मिनिमम आपने नहीं किया तो फंसोगे। इस चैप्टर में और क्या आ सकता है? इस चैप्टर में पढ़ना तो सब कुछ है, लेकिन एक जो टॉपिक होता है कि यार ये टॉपिक अपने को टच करना ही करना है, आईयूपैक नेम और साथ में बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर क्वेश्चन, किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, किसका बॉइलिंग पॉइंट कम है, ये क्वेश्चन। और लास्ट में अगर आप देखेंगे तो आपको एनवायरमेंटल इफेक्ट और यूजेस दिया हुआ है। एनवायरमेंटल इफेक्ट अगर आप ध्यान से देखें तो आपको मिलेगा एनवायरमेंटल इफेक्ट और यूजेस दिया गया है। पिछले 21-22 में डिलीटेड सिलेबस होने की वजह से इसके क्वेश्चन ज्यादा नहीं बन पाए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि 24 में एक इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले कर सकता है। कौन सा बच्चा? एनवायरमेंटल इफेक्ट और यूजेस जो है ना एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है आपके 24 में। इस बोलते हैं ना कि जो Halogen डेरिवेटिव क्वेश्चन है, जो तीन क्वेश्चन आने वाले उसमें से एक क्वेश्चन आपको एनवायरमेंटल इफेक्ट के ऊपर बन सकता है। तो अपने दिमाग को एकदम अलर्ट मोड में रखो और याद दिलाओ कि भाई ये हमको अच्छे से करके जाना है। कहां पर मिलेगा सर ये? ये आपको टेक्स्ट बुक के लास्ट पेज पे मिलता है, ठीक है। इतना अगर आप करते हो किसी भी ऑर्गेनिक के लिए, स्पेशली Halogen डेरिवेटिव के लिए, तो गारंटी है कि आप बहुत अच्छा कर पाओगे। आप क्वेश्चन है कि सर एक चैप्टर को प्रिपेयर कैसे करें, how to prepare a single chapter. मैं आपको पूछूंगा एक चैप्टर कैसे प्रिपेयर करें, आप जो डायरेक्टली पढ़ा देते हो क्या हमको वो करना है? तो सबसे पहला काम है कि आपको ट्वेल्थ का सिलेबस आपको देखना है। ट्वेल्थ का सिलेबस आ गया, एकलव्य वन टू थ्री वाले पॉइंट से आप एक बार एकलव्य का जो लेक्चर है, कोई भी एकलव्य का बैच उठाओ, वहां से चलो भाई मैं इस चैप्टर को देखना स्टार्ट करता हूं। जो भी दो तीन लेक्चर हमने लिया है पहले सिनॉप्सिस के रूप में उसको देख लो। उसके बाद सिर्फ एमसीक्यू सॉल्व करने जाओ, क्वेश्चंस बनेंगे ही बनेंगे, आपको मैं लिख के देता हूं। और जो ब्रह्मास्त्र बुक है, चाहे आप ई बुक की बात करो या फिर जो हार्ड कॉपी आने वाली है, वो पीवाईक्यूज पे हमेशा ट्रस्ट करो। आप बहुत सारे बुकलेट सॉल्व कर लेंगे, लेकिन अगर आपने पीवाईक्यू सॉल्व नहीं किया तो इसका मतलब आप अपने आप को कहीं ना कहीं धोखा दे रहे हो। क्यों सर धोखा क्यों दे रहे हैं हम लोग? Because जब आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो अगर उसके लेवल को आप मैच नहीं करोगे तो गारंटी है कि आप एग्जाम में फंसोगे। बहुत टफ करके जाओगे तो ऐसा आप बहुत से बोलते हो सर अगर मैं बहुत टफ करके जा रहा हूं, बहुत हार्डवर्क वाला क्वेश्चन कर रहा हूं, बहुत हार्ड वाले क्वेश्चन कर रहा हूं, तो मैं सर सीटी में फोड़ दूंगा, तो भी आप फंस सकते हो। उसका रीजन बता रहा हूं। देखो जब बहुत हार्ड करके जाएंगे तो जब आप सॉल्व करते हो ना बच्चा, तो आपको टाइम बहुत लगता है, टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस आप करते हो, जिससे कि आपका टाइम मैनेजमेंट ना वहां पे मैनेज नहीं हो पाता है। तो आपको हर क्वेश्चन को ज्यादा सोचने की आदत लग जाती है कि अरे यार इसको तो बहुत ज्यादा सोचना पड़ेगा, आपने को तो याद है रिएक्शन वाले क्वेश्चन में बहुत टाइम लगता है या न्यूमेरिकल वाले में बहुत टाइम लगता है। तो वो लेवल मैच करना सबसे इंपॉर्टेंट है। सीटी इजी है बट डिफिकल्ट क्यों हो जाता है? क्योंकि टाइम कम है, टाइम कम है, याद रखना टाइम जो है ना बच्चा वो काफी कम होता है। सोचो ना पैंतालीस सेकंड पचास सेकंड में एक क्वेश्चन करना है तो ऑब्वियस है इतना आसान नहीं होता है, वो प्रेशर होता है टाइम का। समझ में आ रहा है? इसीलिए आपको ध्यान देना है कि टाइम जो है आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइम मैनेजमेंट जो है ना बच्चा आपके लिए काफी खास होने वाला है MHT-CET के अंदर। समझ में आ रहा है? चलिए कोई बात नहीं, हम स्टार्ट करते हैं Halogen Derivative के जो क्वेश्चंस हैं, एमसीक्यू सेशन, बहुत मजा आने वाला है। Are you ready MCQ session के लिए? हर एक क्वेश्चन को डीप में लेकर जाऊंगा ताकि कोई बच्चा कहीं पर भी तकलीफ में न रहे, कोई बच्चा किसी भी एंगल से तकलीफ में न रहे कि एक एक क्वेश्चन जब वो फोड़ेगा ना तो उसको लगेगा कि सर हर क्वेश्चन के थ्रू मैं क्योंकि कॉन्सेप्ट सीख रहा हूं, because ये सीरीज ही है कंसेप्ट्स ऑफ पीवाईक्यूज। इस सीरीज का नाम ही है कंसेप्ट्स ऑफ पीवाईक्यूज। हर साल, साल दर साल हमारी ये सीरीज चलती है, हमारा ये बैच चलता है जिसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि कुछ नया करें बच्चों के लिए, कुछ अच्छा करें बच्चों के लिए। इस साल इक्कीस बाईस तेईस के जो मिक्सचर ऑफ क्वेश्चंस होंगे आपको इस चैप्टर के वो दिखाई देंगे और जबरदस्त तरीके से दिखाई देंगे। Are you ready? Everyone in the chat box, अंगार लगना चाहिए चैट बॉक्स में, फुल अंगार लगना चाहिए। अगर आप तैयार हो तो एकदम ज्वाला भड़कनी चाहिए चैट बॉक्स में। I am waiting for your response. जल्दी बोल बच्चा, यस और नो, यस और नो। सर एकदम रेडी हूं मैं, एकदम रेडी हूं, बोलो बस कहां अंगार लगाना है, कहां तहलका मचाना है। यस यस यस, क्या बोल रही भाई?
यस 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 यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। यस राहुल बिल्कुल पहचाना यार, आदित्य क्या बात है भाई, यस बहुत बढ़िया, यस सर अंगार लग रहा है चैट में। ये हुई ना बात, इसकी तलाश थी हमें। जब तक वो अंदर से आएगा नहीं ना तब तक मजा नहीं आता यार, अंदर से आना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। Which of the following compound has the highest reactivity towards SN1 mechanism. पहला ही क्वेश्चन आ गया SN1 का। SN1 का पूछा है कि हाईएस्ट रिएक्टिविटी टुवर्ड्स SN1, कौन सा क्वेश्चन है सर ये? ये क्वेश्चन है 2021 में आया हुआ क्वेश्चन, 2021 में। ट्रस्ट करो डिलीटेड सिलेबस था, लेकिन ऐसे क्वेश्चन 2024 में भी बन सकते हैं। सर इसका कंसेप्ट क्या था? तो आप इसका शॉर्टकट ट्रिक्स कह लो, कंसेप्ट कह लो, जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से देखो, एक एक चीज समझ में आएगी। SN1 SN2 में जो बेसिक चीज होती है, अगर आप SN1 देख रहे हो और यहां पर SN2 देख रहे हो, दोनों बता रहा हूं, समझते चलो। SN1 SN2, sir SN1 जो होता है ना, हमेशा याद रखना, ये थर्ड डिग्री जो अल्काइल हैलाइड होते हैं उनमें ज्यादा पाया जाता है। तो ये थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड, फिर टू डिग्री, फिर कहीं जाके वन डिग्री। जबकि SN1 में उल्टा होता है, ये बोलेगा मैं प्राइमरी अल्काइल हैलाइड में ज्यादा मिलता हूं, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड में मैं ज्यादा मिलूंगा, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री। अब इसमें भी एक ट्विस्ट लेकर आता हूं मैं आपके लिए। सर SN1 SN2 जो आप बता रहे हो बिल्कुल सही बता रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कहीं पे सबके सब प्राइमरी दे दिया तो बोला SN2 कौन फॉलो करता है, सब प्राइमरी दे दिया है, ले भाई ले, ये भी प्राइमरी है, ये भी प्राइमरी है, ये भी प्राइमरी है, ले जो करना है कर, अभी क्या करेगा बोल। सर ऐसा कैसा दे सकते हैं? जैसे कि एग्जांपल के लिए SN1 जो होगा बच्चा वो तो समझ में आ गया कि टर्शियरी फॉलो करता है, SN2 जो है वो प्राइमरी ज्यादा फॉलो करता है, लेकिन सर अगर प्राइमरी में सब प्राइमरी रहेंगे तो क्या करेंगे? तब अपने दिमाग में सेट कर लो, जैसे मिथाइल आयोडाइड है तो ये SN2 ज्यादा दिखाएगा उसके कंपेयर में, किसके कंपेयर में सर? Br के कंपेयर में। उसके बाद आएगा Cl, और सबसे कम जो है ऑब्वियस है CH3F लिखते हैं लेकिन होता ही नहीं है। तो ये ऑर्डर भी याद रखो SN1 के लिए। बहुत से लोग को ये ऑर्डर का पता ही नहीं है, उनको सिर्फ इतना मालूम है प्राइमरी ज्यादा दिखाता है, लेकिन अगर फंक्शन ग्रुप ले लिया, चेंज कर दिया तो कंफ्यूज। सर ये कैसे फाइंड आउट करते हैं? बच्चा ब्रेकिंग पता है ना, बॉन्ड का ब्रेकिंग कैसे होता है? CHI का बॉन्ड, CHCI का बॉन्ड जल्दी ब्रेक होता है, CBr का बॉन्ड थोड़ा लेट, CCl का बॉन्ड थोड़ा और टाइम लगेगा, और CF का बॉन्ड तो भाई ब्रेक ही नहीं होता है। इसीलिए बोलते हैं CF का बॉन्ड मोस्टली स्ट्रांग होता है। पॉलीमर में पढ़ा था टेफ्लॉन वाले कंसेप्ट में कि CF का बॉन्ड बहुत मजबूत होता है, इसीलिए इसका यूज करते हैं कुकवेयर के लिए, याद है कि नहीं? यस। तो आपको ढूंढना है कि SN1 मतलब सर टर्शरी ढूंढो। चलो टर्शरी देखते हैं। आइसोब्यूटाइल, आइसोब्यूटाइल जनरली आपको बता दूं प्राइमरी नेचर होता है, सेक ब्यूटाइल सेकेंडरी होता है, एन ब्यूटाइल प्राइमरी है, टर्ट ब्यूटाइल आयोडाइड, अरे सर क्या बोलती कंपनी, हमारे लिए बहुत बड़ी, आ गया अपना आंसर भाई लोग, क्या बोलती? तो ये हो गया हमारा राइट आंसर D. इस रूल को फॉलो करो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कंसेप्चुअल है, शॉर्ट नोट जैसा आपको ये चैप्टर बनता चला जाएगा कि हर हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ आपको सीखने के लिए मिल रहा है, कुछ ना कुछ आपको जानने के लिए मिल रहा है। अगला क्वेश्चन आपके लिए चमचमाता हुआ, which of the following compound has lowest reactivity? कम से कम रिएक्टिविटी होनी चाहिए, lowest reactivity towards nucleophilic substitution reaction. Cleavage मतलब ब्रेकिंग ऑफ सीसीएल बॉन्ड, मतलब सीसीएल का बॉन्ड सबसे कम किसमें टूटेगा या टूटने के लिए ज्यादा टाइम कहां लगने वाला है, ये कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है। रिएक्टिविटी सबसे कम किसमें होगी? तो सर ये कंसेप्ट क्या है, मतलब ये कब आया था भाई? ये भी 2021 का क्वेश्चन है, चमचमाता हुआ क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई डाउट नहीं है। 2021 का ये क्वेश्चन बड़ा ही मजेदार तरीके से देखते चलो, समझते चलो कैसे करना है। देख बच्चा, आप खुद से पूछो, खुद से पूछो। बेंजीन रिंग आपने सुना होगा, कई बार देखा होगा अच्छे से कि बेंजीन रिंग जब हम बनाते हैं, ये हेलोअरिन का रिएक्शन था, जहां पर यहां पर बोला गया था कि सीएल है और हमको यह सिखाया गया था कि NO2 की मात्रा जितना ज्यादा रहेगी, NO2 की मात्रा जितना ज्यादा रहेगी, जैसे कि ये दिख रहा है NO2 की मात्रा जितना ज्यादा रहेगी उतना आसानी से ये बॉन्ड ब्रेक होता है, easy to break CCl bond. कब ऐसा पॉसिबिलिटी मिलेगी आपको? जब NO2 ज्यादा अमाउंट में होता है। तो अब इसका रिवर्स हम सीख सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग चला सकते हैं कि अगर तीन जगह NO2 NO2 आ गया तो मतलब ये सीसीएल का क्लीवेज या ब्रेकिंग बहुत आसानी से होगा, न्यूक्लियोफिलिक बड़े आसानी से दिखाएंगे, यहां पर OH आ सकता है। लेकिन सर अगर ये ऐसा है तो इसका मतलब कि low, less number of, less number of NO2 leads to, leads मतलब होता है, leads to lowest reactivity, lowest reactivity. क्या ये बात से आप एग्री कर रहे हो? एकदम एग्री कर रहे हैं सर, एकदम एग्री कर रहे हैं। उसमें भी ऑर्थो, पैरा और फिर उसके बाद दो चार छह नंबर रहेगा तो ज्यादा रिएक्टिविटी, दो चार पे थोड़ा कम, सिर्फ दो पे तो कम, और अब दो के बाद अगर एम पर आ गया तो और कम, क्योंकि एम तो रिएक्शन नहीं करता है, एम तो पिक्चर में ही नहीं है। तो what is the correct answer, now you will tell. अब मुझे बोलो करेक्ट आंसर क्या है sir? Chlorobenzene two comma four dinitro P nitro chlorobenzene two comma four comma six tri nitro chlorobenzene. Sir सब में नाइट्रो आ रहा है, एक ही बंदा है जो नाइट्रो नहीं लेके चल रहा है। कौन कौन कौन? अरे दीवानो मुझे पहचानो, मैं हूं कौन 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 कौन? अरे ए बोलेगा मैं हूं मेरे भाई। क्यों भाई आप कैसे हो गए आंसर में? आप पे तो नाइट्रो है ही नहीं, वही तो सीन है।
लेस नंबर ऑफ नाइट्रो, मतलब यहां पर नाइट्रो बहुत ही कम है, इतना कम है कि है ही नहीं। अरे इतना कम है कि है ही नहीं, इसका मतलब sir less number of nitro अगर ग्रुप रहेगा तो वो लोवेस्ट रिएक्टिविटी दिखाएगा। यही पूछ रहा है क्वेश्चन में, लोवेस्ट रिएक्टिविटी बताओ, कम रिएक्टिविटी होनी चाहिए। सीसीएल का बॉन्ड जो है कि जल्दी टूटना नहीं चाहिए। समझ में आया? बहुत सारे बच्चे देखो चैट में गलत आंसर दिए थे, डी के पीछे भाग रहे थे, ऐसे two comma four comma six tri nitrophenol tri nitrochlorobenzene mark कर रहे थे। लेकिन कंसेप्ट जो मैं बोल रहा हूं अभी आपके लिए एक शॉर्ट नोट बन चुका है, ये शॉर्ट नोट बन चुका है। अगर आप सारे एमसीक्यू का नोट भी कलेक्ट कर लेंगे ना तो भी आपको एक बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। दैट इज शॉर्ट नोट आपके लिए बन जाएगा इस चैप्टर के लिए। यस और नो, यस और नो, मजा आ रहा है? यस यस यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो। आइडेंटिफाई फिंकलस्टेन रिएक्शन, सर ये क्या नया सीन है? आइडेंटिफाई फिंकलस्टेन रिएक्शन, कभी आया भाई ये क्वेश्चन? 2022 में। ओके, फिंकलस्टेन रिएक्शन को पहचानना है, फिंकलस्टेन रिएक्शन को पहचानना है 2022 में, 2022 का क्वेश्चन है और मैं कहूंगा अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं इज्जत दूंगा, रिस्पेक्ट देने वाला हूं। हेलोजन एक्सचेंज के ऊपर क्वेश्चन साल दर साल हर साल पूछा गया है। ईयर कोई भी होने दो, इसने अपना रूप नहीं बदला, इसने अपना रंग नहीं बदला। यस, क्या बोलती पब्लिक? अरे यस और नो, यस और नो। तो यहां पर क्या दिखाई दे रहा है सर? यहां पर दिखाई दे रहा है फिंकलस्टेन। पहले बताओ सर क्या होता है, हमको नहीं मालूम है, हम भोले भाले मासूम से बच्चे हैं। तो फिंकलस्टेन जो होता है ना, बाय हेलोजन एक्सचेंज के अंदर आता है। बाय हेलोजन एक्सचेंज एक हमारे पास टॉपिक होता है केमिकल रिएक्शन में, सॉरी प्रिपरेशन में, जहां पर हम हेलोजन की मदद से हेलोजन बनाते हैं। इसके अंदर एक टॉपिक आता है आपका फिंकलस्टेन रिएक्शन। आपको दिखा देता हूं, मजा आ जाएगा एकदम आपको। फिंकलस्टेन, जहां पर हम ऐसा बोलते हैं कि आर एक्स में अगर आपको सोडियम आयोडाइड मिलाना है एसीटोन के प्रेजेंस में, तो ये एक्सचेंज ऑफर चल रहा है एक तरह से, जहां पर आप बोलेंगे कि एन ए एक्स बाहर जाएगा और राइट राइट आंसर बन जाता है। मतलब इस आंसर को हम फिंकलस्टेन बोलते हैं। आ रहा है समझ में? ऐसा ही एक रिएक्शन होता है जिसको बोलते हैं स्वार्ट्स रिएक्शन। क्यों बता रहा हूं? बिकॉज ये उसका एक तरह से बोलते हैं ना कि साथ में दोनों हैं, तो कभी-कभी एग्जाम में ये या फिर स्वार्ट्स दोनों में से एक आ, आ सकता है। आर एक्स में जब हम ए जी एफ मिलाएंगे तब याद रखना ए जी एफ बोले तो के जी एफ। अरे सर के जी एफ वाला रिएक्शन आ गया, बोलो आंसर क्या बन जाएगा? आर एफ बन जाएगा। मतलब ये आपको दोनों ही रिएक्शन बड़े अच्छे से आने चाहिए। तो ये नोट अगर आपको याद रहेगा, गारंटी दे रहा हूं कि आप इस क्वेश्चन को कभी गलत नहीं करके आएंगे। सर हमको क्या आंसर मिलेगा इसका, बोलो जल्दी से। What will be the right answer? Sir number D mark कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए। मेरे ख्याल से अब क्या लॉक करना है सर, अब तो एकदम सही आंसर लग रहा है, जब आपने बता ही दिया तो टेंशन क्या है। आर मैंने आपके आर के रूप में बताया, यहां पर सी टू एच फाइव के रूप में दिया है। राइट आंसर होगा इसका, करेक्ट आंसर होगा इसका डी आंसर, जो आपके सामने चमचमाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये लो, बोलते ना कि भाई एमसीक्यू का लेवल बढ़ गया है, आप देख सकते हो। कब आया था सर ये? 2022 का क्वेश्चन, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन दिख रहा है। 2022 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत जबरदस्त लग रहा है। ट्रस्ट करो, ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो मोस्ट ऑफ बच्चे तुक्केबाजी करके आते हैं। ये पढ़ाया हुआ कंसेप्ट है। क्या पूछ रहा है? Alkyl halide that undergoes SN2 reaction most fastly. पढ़ाया हुआ कंसेप्ट है, अभी मैंने पीछे बताया था SN1 SN2 के बारे में इंफॉर्मेशन दिया, बट फिर भी तुक्केबाजी होती है। क्यों सर तुक्केबाजी क्यों होती है? इसलिए तुक्केबाजी होती है because दिमाग नहीं चलता है बच्चा। SN2 पूछ रहा है, ऊपर से स्ट्रक्चर भी ऐसा आना टाना दिया हुआ है, ऐसा लग रहा है स्केलेटन का स्ट्रक्चर दे दिया है, बट ऐसा नहीं है। देखो ध्यान से, समझाओ, बताओ क्या हो रहा है, बोलो जरा इसके अंदर। Identify alkyl halide that undergoes SN2 mechanism. ओ भाई, ओ पब्लिक, क्या बोलती company? Identify the alkyl halide, identify the alkyl halide that undergoes SN2 mechanism. Sir SN2 में तो प्राइमरी जाता है, आपने हमें सिखाया हुआ है। Let's search primary alkyl halide, पहले वो देखो जरा। तो अगर मैं प्राइमरी को ढूँढने जाऊँ तो ये देखो, ये कार्बन दिख रहा है, ये कार्बन पे यहां पर भी बॉन्ड है, यहां पर भी बॉन्ड है, मतलब ये सेकेंडरी बन चुका है। तो मैं यहां पे थोड़ा सा लिख देता हूं आपके लिए ताकि चीजें आपके लिए आसान रहे। ये 2 डिग्री है, ठीक है, डिग्री लिखते हैं सबका, ये भी वही काम दिखाएगा, तो ये भी 2 डिग्री हो गया। ये भाई साहब दिखा रहे हो, देखो ये कार्बन है और ये कार्बन सिर्फ एक कार्बन से अटैच है, तो मतलब ये 1 डिग्री हो जाएगा। यस, 1 डिग्री हो जाएगा। और ये भाई साहब भी वैसे ही कुछ दिख रहे हैं, ये भी वही दिख रहे हैं, तो इनको भी हम बोलेंगे 1 डिग्री। अब आपका काम मैंने थोड़ा आसान कर दिया, मतलब ये हो गया 50-50। आपके लिए मैंने क्या कर दिया बच्चा, 50-50 कर दिया। चलो तो देवियों और सज्जनों, आप खेल रहे हैं हमारे साथ eklavya 4.0 के अंदर Halogen Derivatives के क्वेश्चन के साथ में बढ़िया सा कंसेप्ट जो आ चुका है, identify the alkyl halide that undergoes SN2 reaction. तो बताइए जल्दी से कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है, और आपकी फरमाइश पे हमने दो क्वेश्चन दो ऑप्शन को कर दिया है क्रॉस। क्यों sir? Because they are following secondary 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 pattern. तो अब आपके पास बचते हैं पूरे दो ऑप्शन, मतलब ये हो चुका है आपके लिए 50-50 option. Everyone in the chat box, हंगामा चाहिए मुझे, हंगामा, कहर चाहिए। सर कंसेप्ट के हिसाब से तो मुझे लग रहा है डी आएगा और बी दोनों मार्क कर दो, लेकिन आपको पीछे क्या बताया था, कौन सा बॉन्ड जल्दी टूटता है वो देखो। सर आपने बताया था कि अगर कभी ऐसा हो, अगर कभी ऐसा हो तो क्या होगा। यहां देख बच्चा, ऑर्डर ऑफ सी एक्स को देखने का। सर ये कौन सा ऑर्डर है, मतलब बोल सकते हैं ब्रेकिंग ऑर्डर। कौन सा ऑर्डर है? ब्रेकिंग ऑर्डर है कि सी आई का बॉन्ड जल्दी ब्रेक होता है, सी बी आर का थोड़ा जल्दी कम हो जाएगा, यहां पर सी सी एल एकदम कम। तो सर आई तो दिया नहीं है, तो सी सी एल का बॉन्ड और सीबीआर के बॉन्ड में सीबीआर का बॉन्ड जल्दी ब्रेक होगा। इस वजह से, इस वजह से हमारा जो प्यारा प्यारा राइट राइट आंसर होगा वो हो जाएगा नंबर बी। कोई दिक्कत है बच्चा किसी को? कंसेप्ट के साथ चल रहा हूं, थोड़ा सा टाइम लग रहा हो कि क्वेश्चन को समझाने में, क्योंकि सिनॉप्सिस कंसेप्ट जो है ना बच्चा वो हमने ऑलरेडी आपको बोला है करने के लिए, तो इसीलिए कंसेप्ट को डिटेल में ज्यादा ले रहा हूं, ठीक है। किसी को लग रहा है कि अरे सर ये क्वेश्चन आ गया, अगला करो अगला करो अगला करो, डोंट वरी, जो अगला लेक्चर होगा हमारा वो भी Halogen Derivative का होने वाला है, डोंट वरी। तो आराम से हम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला क्वेश्चन आपकी फरमाइश पर, ये लो, व्हाट इज द नंबर। देखो 2023 वाला क्वेश्चन कैसा घुमाया इस बार, इज्जत से पूछ सकते थे ये क्वेश्चन, ट्रस्ट करो ये क्वेश्चन बहुत इज्जत से पूछ सकते थे, लेकिन क्या किया उन्होंने, ऐसा घुमा घुमा के घुमा घुमा के आपको पूछ रहे हैं। क्या पूछ रहे हैं बच्चा? What is the number of moles, number of moles देखते हैं ना भाई, 95% बच्चे तुक्केबाजी में आ जाते हैं, क्योंकि number of moles, molar mass, ऐसे सॉल्युबिलिटी, मोलारिटी, ये सब वर्ड आते हैं ना, दिल एकदम चकराने लगता है हमारा, एकदम सर घूमने लगता है। सर ये सब क्या पूछ लिया आपने, ये सब क्या पूछ लिया। Yes, what is the number of moles of a water molecule required to prepare n mole of methane? अगर आपको n mole of methyl magnesium iodide लिया आपने, सर ये कौन सा रिएक्शन है सर, कहां से लाया आपने ये रिएक्शन? 2023 का चमचमाता हुआ क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। 2023 में एकदम रिसेंट पीवाईक्यूज, एकदम रिसेंट वाले हैं, जो अभी अभी बोलते हैं ना, ताजा ताजा निकाल के दिया है मैंने आपके लिए। तो सर इसमें क्या पूछा गया है, बड़ा बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। बोल रहा है कि आर एम जी एक्स आपके पास एन मोल है, एन मतलब ले लो कोई भी एक वैल्यू ले लो, एक मोल ले लो, इसमें पानी मिला दो, पानी पानी पानी। हमारा आज का जो भाई बोर्ड दिख रहा है एकदम ब्लू दिख रहा है, और ब्लू कहां पर है, पानी भी आ गया, तो ये तो गाना बन चुका है, आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिल भी सानी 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 सानी। एमजी की बेवफाई के चर्चे सबको पता होगा। क्या सर, क्या बेवफाई के चर्चे हैं? जो हमारे लेक्चर में होंगे ना उनको पता होगा किस बेवफाई की मैं बात कर रहा हूं। एमजी ना भाई बहुत बेवफा है, ट्रस्ट करो। क्या बोलता है मालूम है कि भाई आर मैं तुम्हारे साथ पूरी दुनिया बसाऊंगा और तुम्हारे साथ मैं पूरी जिंदगी लेकर चलने वाला हूं, हमारा तुम्हारा रिश्ता जो है ना भाई जबरदस्त होने वाला है, कभी टूटने वाला नहीं रिश्ता होगा हमारा, ठीक है, बस आप हमारे साथ आ जाओ। इस चिकनी चुपड़ी बातों में यह आर भोला भाला मासूम इस एमजी के साथ में आ जाता है और क्या बना देता है, एक अच्छा खासा कंपाउंड जिसका नाम है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। क्या नाम है बच्चा इसका? ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाता है। सर ये कैसा नाम है? अरे केमिस्ट का नाम है, थोड़ा इज्जत से लो। तो ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाता है। अच्छा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाता है, तो ये एमजीएक्स जैसे ही पानी को देखा वैसे ही दिल में क्या बजने लगा, तुझे देखा तो ये जाना सनम, दिखाई दे रहा है? OH को देख के भाई गाना ऑटोमेटिक आना आ गया। और Mg ने क्या किया, इस R को, R को, R को छोड़ दिया और यहां से MgX इस OH को लेकर, इस OH को लेकर अलग दुनिया बसा रहा है। दिखाई दे रहा है सबको? यस सर। तो अब क्या बचा? RH बच गया। तो इसका क्वेश्चन क्या था सर? ऊपर का क्वेश्चन नीचे का आंसर मैच नहीं हो रहा है। मैच हो गया बच्चा, मैच हो गया। आर जब अगर मैंने सी एच थ्री ले लिया तो C H three M G B R में, जैसे कि मिथाइल बोला है, C H three M G B R में अगर मैं पानी मिलाऊंगा तो मुझे आर एच मतलब सी एच थ्री एच मतलब मीथेन बनेगा। तो पूछ रहा है कि पानी कितना मॉलिक्यूल है। बच्चा मैंने ग्रिग्नार्ड कितना लिया, एक मोल। पानी भी कितना दिख रहा है, एक मोल। और ये कितना बन रहा है, ये भी एक मोल बन रहा है। मतलब अगर मैंने इसको एन लिया तो ये भी एन, ये भी एन, इसका मतलब हमारा राइट आंसर, चैट में बोलो, चैट में बोलो, राइट आंसर है ए। मजा आया? क्या बोलती पब्लिक? यस सर। इसकी पीडीएफ कहां मिलेगी? इसकी पीडीएफ मिलेगी Allabout chemistry ऐप के ऊपर। फ्री मटेरियल है वहां पर फोल्डर, जिसके अंदर eklavya 4.0 नाम का फोल्डर बना है, वहां पर पीडीएफ अपलोड हो रही है, तो उसका फायदा उठाइए आप लोग। अगला क्वेश्चन आपके लिए चमचमाता हुआ 2023 का। ये 2023 का जो है ना क्वेश्चन नहीं है, ये समझो कि 2024 का भी क्वेश्चन है, ये समझ के रखो आप। अभी से बता रहा हूं, ऐसा कोई साल नहीं गया, साल दर साल मैं क्वेश्चन देख रहा हूं, ऐसा कोई ईयर नहीं गया जो किसी शिफ्ट में कायरल सेंटर, कायरल कार्बन कौन सा कंपाउंड दिखाता है, ऐसा क्वेश्चन न आया हो। सोचो, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा, ऐसा कोई ईयर नहीं होगा जहां पर यह क्वेश्चन न पूछा गया हो। बस फर्क इतना है कि भाई कभी टू ब्रोमो की जगह पे टू क्लोरो, कभी टू आइडो, बट ये जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं इन्हीं में से आंसर निकलता है, यही घूमते रहते हैं हमेशा। क्या पूछ रहा है? Identify chiral molecule. Sir ये कायरल मॉलिक्यूल क्या होता है यार? What do you mean by chiral molecule? तो ये बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है, सोचो पहले। कायरल मॉलिक्यूल उसको बोलते हैं, मैंने पहले बोला कि मैं कंसेप्ट भी बताते चलूंगा। कायरल मॉलिक्यूल उसको बोलते हैं जहां पर एक कार्बन चार अलग अलग एटम से अटैच रहेगा। किससे अटैच रहेगा बच्चा? चार अलग अलग एटम से अटैच रहेगा, तब उसको हम बोलेंगे कायरल सेंटर। क्या बोलेंगे? तब उसको बोलते हैं chiral carbon. When carbon is bonded to four different atom then it is called as chiral carbon. तो सर इसमें कौन से लोग चार चार अटैच है, हमको कैसे पता चलेगा? सबका स्ट्रक्चर बना बना के देखना पड़ेगा। अगर आप बड़े स्मार्ट हो, बड़े प्रैक्टिस किए हो, तब तो आपको समझ में आ जाएगा देखते ही। बट ठीक है, हम थोड़े से एवरेज बच्चे हैं, हम प्रैक्टिस कर करके आगे बढ़ने वाले हैं। हम खानदानी बोलते हैं ना, टॉपर नहीं है सर, हम मेहनत करके आगे बढ़ने वाले हैं। नहीं, खानदानी टॉपर मतलब होता है, एक होता है बच्चा एकदम इंटेलिजेंट, भाई टीचर एक बार पढ़ाता है बच्चे को ना मस्त के साथ समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं, घर पे कुछ हार्डवर्क नहीं, सीधा एग्जाम में बैठेगा फोड़ के आएगा। और एक होता है कि घिसना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, चमकने के लिए अपने आप को रगड़ना पड़ता है। अगर उस टाइप के आप कैंडिडेट हो तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो इंपॉर्टेंट क्या मालूम है, इंपॉर्टेंट कि कंसेप्ट आना इंपॉर्टेंट है, मेहनत तो ऑब्वियस हर किसी को करनी पड़ेगी। यस, अगर आपको उस लेवल तक पहुंचना है तो बिना घिसाई नहीं होने वाली है। यस, टू ब्रोमोप्रोपेन, फटाफट मैं आपको शॉर्टकट में आंसर बना के दिखाता हूं। प्रोपेन मतलब तीन कार्बन, ब्रोमो मतलब बी आर। अब देखो ये कार्बन और ये कार्बन सेम हो गया, तो ये कायरल सेंटर नहीं हो सकता है, नहीं ये हो नहीं सकता कि आंसर ये हो जाए। नंबर टू ले लेते हैं, नंबर टू में देखते हैं क्या दिया ऑप्शन में। चलो नंबर बी वाला ऑप्शन यहां पे लेते हैं। क्या बोला भाई? ब्यूटेन। ब्यूटेन मतलब कितने कार्बन? चार कार्बन सर। तो ब्यूटेन का ऑप्शन मैं जरा यहां सॉल्व करता हूं आपके लिए। ब्यूटेन मतलब चार कार्बन, एक दो तीन चार। दो नंबर पे ब्रोमो, बहुत बढ़िया, और दो नंबर पे मिथाइल, बहुत बढ़िया। सर ये इस बार अलग लग रहे हैं, नहीं ना बच्चा, इसके वैलेंसी पूरा करेगा ना तू तो आपको पता चलेगा ये मिथाइल ये मिथाइल सेम हो गया। अरे सर दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, क्योंकि बी आंसर आपका गलत हो गया। आते हैं ऑप्शन नंबर सी की तरफ। एक उम्मीद लेकर आ रहे हैं हम लोग, क्या लेकर आ रहे हैं भाई सी ऑप्शन में? एक उम्मीद लेकर आ रहे हैं। तो ले लिया ब्यूटेन, एक दो तीन चार, दो नंबर पे ब्रोमो, एक दो नंबर पे ब्रोमो और तीन नंबर पे मिथाइल। यस यस यस, अब उम्मीद नहीं, राइट आंसर होगा। कैसे सर? Because इस कार्बन के ऊपर अगर आप देखेंगे तो ये कार्बन में एक साइड में अटैच है सी एच थ्री, दूसरे साइड में अटैच है बी आर, तीसरे पे अटैच है एच और चौथे पे अटैच है ये बड़े से भाई साहब लोग। मतलब ये कार्बन हमारा कायरल सेंटर दिखा रहा है, जिस वजह से इसको हम बोलेंगे ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखाएगा या फिर कायरल सेंटर दिखाएगा, कायरल मॉलिक्यूल है ये। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट, अरे किसी को कोई कंफ्यूजन? मजा आ गया सर, मजा आ गया सर। थ्री ब्रोमोपेंटेन भी बता दो ना, हमारा एकदम डाउट क्लियर हो जाएगा। मतलब जो मैं थोड़ा बहुत बोलते हैं ना शक की गुना पर जी रहा हूं उसे भी क्लियर कर दो। ये ले बच्चा तेरे लिए, खास तेरे लिए नंबर डी ऑप्शन का ऑप्शन ले रहा हूं। एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन नंबर पे बोला है ब्रोमो। अगर तीन नंबर पे ब्रोमो लेंगे तो ये भाई साहब और ये भाई साहब सेम टू सेम हो जाएंगे, मतलब ये ऑप्शन भी हमारे हाथ से निकल जाएगा। तो बोलो राइट आंसर क्या हुआ? राइट आंसर क्या हुआ बच्चा जल्दी बोल। Right answer sir number C होने वाला है। That is totally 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 correct answer. मैं उम्मीद कर रहा हूं कि कंसेप्ट के साथ खेलने में आपको अलग मजा आ रहा होगा, कंसेप्ट के साथ चलने में अलग मजा आ रहा होगा कि सर अलग लेवल का मजा आ रहा है। यस और नो, शेयर करो दबा के यार अपने दोस्तों मित्रों यारों में। जब पब्लिक यहां पर आ चुकी है दो हजार, तो लाइक सिर्फ तीन सौ क्यों है यार? दो हजार लाइक पहुंचाओ एकदम। Yes, which of the following is not formed? दो हजार इक्कीस का एक बार फिर, दो हजार इक्कीस के क्वेश्चन में एक बार फिर आपका स्वागत है। Yes everyone in the chat box, हंगामा हंगामा। देखो which of the following is not, देखो ये नॉट वाले क्वेश्चन बड़े कंफ्यूजन वाले होते हैं, हम जल्दबाजी में नॉट पढ़ते नहीं है और हम फटाफट टिक मार्क कर रहे हैं क्योंकि हमको समय बचाना है, हमको Chemistry का समय फिजिक्स में देना है। इसका मतलब ये नहीं कि गलत आंसर मार्क करके आना है, बिल्कुल ऐसा मत होने देना, बिल्कुल ऐसा मत होने देना। Which of the following is not formed when a mixture of methyl bromide and N-propyl bromide is it treated with sodium metal? Sir ये क्या नया सीन है, दो अलग-अलग बंदे, हमने तो कभी पढ़ा ही नहीं सर वर्ट्ज कपलिंग में ऐसा कुछ है बच्चा, ऐसा रिएक्शन था अपने को, दिखाता हूं मैं आपको।
मिथाइल ब्रोमाइड और उसमें सोडियम मिलाना है और साथ में लिया है एन प्रोपाइल ब्रोमाइड। ध्यान देना यहां पर दोनों को अंडरलाइन करता हूं ताकि आपको नजर आए। Methyl bromide yes sir, methyl bromide yes sir, N propyl bromide yes sir. ये है मेरे पास N propyl bromide, N propyl bromide मैंने ले लिया है सी थ्री एच सेवन के पैटर्न में, क्योंकि है तो ऐसे कहीं ना कहीं लीनियर फॉर्म में, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करेंगे, आपको ये कंसेप्ट समझना पड़ेगा कि जब भी हम दो अलग अलग अल्काइल हैलाइड लेते हैं तो वर्ट्ज कपलिंग क्या बोलता है कि अगर आप दो अलग अलग बंदों को लेंगे, ध्यान से देखना बच्चा, अगर आप दो अलग अलग बंदों को पकड़ोगे तो हम सबका अल्केन बना देंगे। जो सेम वाले हैं वो भी बनेंगे और जो अलग अलग वाले हैं क्रॉस कपलिंग की मदद से वो भी बनेंगे। मतलब, मतलब कुछ ऐसा बोलना चाह रहा है, इसका पहले सेल्फ कपलिंग कर दो तो सी एच थ्री का सेल्फ कपलिंग होकर क्या बन जाएगा सी टू एच सिक्स। इस भाई का साहब का सेल्फ सेल्फ कपलिंग करो सी सिक्स एच फोर्टीन, डबल करना है, कुछ मेहनत नहीं करना है, बस डबल करना है। अब इन दोनों को आपस में सेल्फ कपलिंग कर दो तो ये बन जाएंगे सी थ्री का बन जाएगा सी फोर और सात और तीन दस, सी फोर एच टेन बन गया। मतलब ये तीन प्रोडक्ट जो है ना बच्चा बनता हुआ दिखाई देगा, ये तीन प्रोडक्ट बनता हुआ दिखाई देगा। तो अब दिमाग चलाओ कि हमारे ऑप्शन में इन तीनों के अलावा कौन सा है जो नहीं दिख रहा है। सर इथेन तो बन गया, ब्यूटेन भी बन गया, हेक्सेन भी बन गया, सर प्रोपेन नहीं बनेगा। तो राइट आंसर हो गया आपके लिए, राइट आंसर हो गया आपके लिए। बोलो आपकी खातिर सी आंसर है हाजिर। राइट आंसर होगा प्रोपेन, राइट आंसर होगा प्रोपेन। बोलो मजा आया? कोई दिक्कत है बच्चा? कंसेप्ट के साथ खेलने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्या बोलती कंपनी, क्या बोलती कंपनी? ओ मेरे भाई यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बोर्ड अगर आपका नहीं हुआ है बच्चा संकेत, तो थोड़ा सा डाउट है, क्योंकि अगर आप mhtcet करने आ रहे हो, mhtcet का अगर आप लेक्चर देखने आ रहे हो या mhtcet का प्रिपरेशन करने आ रहे हो, तो हल्का सा बोर्ड होना चाहिए। और जिस बच्चों को लग रहा है कि मेरा बोर्ड का प्रिपरेशन तो हो गया है, रिवीजन नहीं हुआ है, तो भी वो बच्चा देख सकता है। क्यों सर? उसका रीजन बता रहा हूं, क्योंकि ना एक, एक लॉजिक मैं आपको देता हूं। अगर आपका बोर्ड की पढ़ाई हो चुकी है ना, तो ये क्वेश्चन जो है ना बच्चा आपको हर कंसेप्ट याद दिलाएंगे, हर कंसेप्ट याद दिलाएंगे। अरे हाँ sir, Wurtz coupling reaction, cross coupling वाला आ गया, अरे सर ये सेल्फ कपलिंग वाला आ गया, अरे ये फिटिंग रिएक्शन आ गया, सारा कंसेप्ट आपको याद जा, या, आता जाएगा, याद आता जाएगा। तो जिस बच्चे का बोर्ड एक बार पढ़कर हो गया है, अगर संकेत बच्चा आपका पढ़ के नहीं हुआ ना, वो भी सोल्यूशन में दे रहा हूं आपको। हमारे Allabout chemistry ऐप के ऊपर फ्री BATCHES चल रही हैं। कहां पर चल रहा है sir? Allabout chemistry app download करो अभी, मोबाइल में जाओ, प्लेलिस्ट में जाओ, Allabout chemistry टाइप करो, पहला आपका आ जाएगा। यहां पर थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे ऊपर नीचे रहेगा, ठीक है। उस Allabout chemistry का जो ऐप है उसको डाउनलोड करो, साइन अप करो मोबाइल में, फ्री मटेरियल में जाओ, फ्री मटेरियल में जाओ, वहां पर आपको पूरा मैंने मेरा खुद का डिजिटल बोर्ड पर पढ़ाया हुआ डिटेल लेक्चर हमने वन शॉट फॉर्मेट में, मतलब पूरा लेक्चर हमने पढ़ाया है, पूरा चैप्टर हमने पढ़ाया है एक ही लेक्चर में, डिटेल में। वन शॉट हमने नाम दिया लेकिन है पूरा डिटेल में, तो वो पूरा वन शॉट की सीरीज आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और वहां पर जाकर वहां पे देखेंगे लिखा होगा class twelfth PCM one shot. Free material में क्या बोल रहा हूं मैं, फ्री मटेरियल में वीडियो पे क्लिक करना, फ्री मटेरियल में जाएंगे तो वीडियो पे क्लिक करना, वीडियो पे क्लिक करके आप जाएंगे वहां पर आपको दिखेगा, वीडियो पे क्लिक करेंगे तो वहां पे क्लियरली दिखेगा आपको कि फ्री मटेरियल के अंदर वीडियो पे क्लिक किया तो क्लास, अ, ट्वेल्थ का पीसीएम का वन शॉट, उसको क्लिक करेंगे तो वहां पर फिजिक्स Chemistry मैथ्स तीनों के वन शॉट मिलेंगे। तो आप Chemistry से परेशान हो तो यहां पर सोल्यूशन है। यस, चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो वर्ट्ज फिटिग फिर से आ गया भाई। पहला क्वेश्चन क्या था जरा चेक करो, 2021 वाला सिर्फ पूछा था, ये वर्ट्ज रिएक्शन था, फॉर your kind information ये वर्ट्ज रिएक्शन है, नॉट पूछा था, लेकिन फिर दूसरे किसी शिफ्ट में ऐसा आया होगा, दूसरे किसी शिफ्ट में ऐसा क्वेश्चन डाला होगा। क्या क्वेश्चन डाला है दूसरे किसी शिफ्ट में, ये क्वेश्चन ऐसा डाला है कि भाई चलो बताओ which of the following is Wurtz Fittig reaction. Wurtz words तो बोला है लेकिन फिटिग वर्ड भी यूज कर रहा है। चलो बताओ वर्ट्ज के साथ में फिटिग कौन होगा? सर वर्ट्ज के साथ में फिटिग कौन होता है? फिटिग क्या है सर? नाम है बच्चा केमिस्ट का। क्या होता है मैं आपको बता रहा हूं कि जब आप आर एक्स में सोडियम मिलाते हो और उसके साथ में आप बेंजीन रिंग वाला कंपोनेंट लेते हो, मतलब हेलो अरीन समझ लो आप एक तरह से ड्राई ईथर के साथ में, तब ये पूरे टर्म्स आपके बाहर जाएंगे विदाउट एनी डाउट। तब एक कंपोनेंट बनता है कि भाई बेंजीन के ऊपर अल्काइल आना स्टार्ट होगा, जैसे टॉलिन का प्रिपरेशन कुछ इसी मेथड से बनता होगा, टॉलिन का प्रिपरेशन बच्चा इसी मेथड से बनता होगा, सही बात है। तो ये जो रिएक्शन दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं वर्ट्ज फिटिग रिएक्शन। क्या बोल रहा हूं मैं, इसको बोलते हैं वर्ट्ज फिटिग रिएक्शन। क्या ये कंसेप्ट एकदम उतर रहा है दिमाग में? ऐसा लग रहा है वाह क्या कंसेप्ट है यार, कहां हूं मैं, अरे कौन से चैनल को फॉलो कर रहा हूं, मुझे कुछ नहीं आ रहा है। ये देख यहां पर आना है तुझे, Allabout chemistry यहां पर आ, यस, और दोस्तों को भी लेकर आ। सर आंसर पहले ढूंढने दो मुझे, आंसर ढूंढने दो। वर्ट्ज फिटिग दोनों पूछा है सर, लेकिन बेंजीन तो कहीं नहीं दिख रहा है सर, इसके अंदर बेंजीन कहीं नहीं दिख रहा है सर, क्या करूं मैं, बेंजीन कहीं नहीं दिख रहा है। अरे बच्चा यही तो ट्रिक है इसके अंदर। बेंजीन का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है उसको हम बोलते हैं C six H five X ले सकते हो, सी एल ले सकते हो। मतलब इस चीज को, यस, इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान देना। मतलब अब धीरे धीरे हमारा लॉजिक और क्लियर हो रहा है, कंसेप्ट और क्लियर हो रहा है कि अगर C six H five C L मतलब वो बेंजीन रिंग है, उसमें सी एच थ्री सी एल मिला मतलब अल्काइल मिला, उसमें एन ए मिला तो मतलब परफेक्ट रिएक्शन हमारा ए वाला यहां पर दिखाई दे रहा है। राइट आंसर हो जाएगा आपका नंबर ए। मजा आया, मजा आया बच्चा, क्या बोलती कंपनी, एकदम फुल धमाल हो रहा है जबरदस्त तरीके से। यस, क्या बात है, क्या बात है। वर्ट्ज रिएक्शन का आंसर ब्यूटेन आएगा ना, क्योंकि वो चार सी बन जाएगा। एक आंसर बोल रहा है चार सी बन जाएगा। यही गलती करते हैं बच्चे, सब लोग करते हैं गलती, टेंशन मत लो। यहां पर क्या लिखा है बच्चा, ये क्वेश्चन पढ़ा तुमने, क्या लिखा है? नॉट लिखा है। सर not मतलब क्या नहीं बनेगा। अच्छा क्या नहीं बनेगा तो प्रोपेन आएगा, क्या बनेगा तो फिर ये तीनों आ जाएंगे। समझा बच्चा, गलती कहां पर हो रही है? चैट में एक बच्चा बोल रहा है ब्यूटेन आएगा, उसको समझा रहा हूं मैं। टेंशन नहीं लेने का, टेंशन नहीं लेने का, अगला क्वेश्चन फोड़ने का, कहर मचाने का। सर कौन सा ईयर का क्वेश्चन है, ईयर बताओ सर, हमारा जोश दुगना हो जाता है ईयर देख के। 2022 के क्वेश्चन, 2022 के क्वेश्चन आपके सामने चमचमा रहे हैं। यस, आपके सामने एकदम चमकीले अंदाज में चमचमा रहे हैं, दिखाई दे रहा है? बिल्कुल बिल्कुल, देखते चलो देखते चलो, कोई दिक्कतें नहीं आने दूंगा आपको मैं। क्या बोल रहा है बच्चा, which among the following reaction does not form alkyl halide. इसमें से कौन सा वो रिएक्शन है जिसमें अल्काइल हैलाइड फॉर्म नहीं होता है, आर एक्स फॉर्म नहीं होता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, आर एक्स फॉर्म नहीं होता है। समझा बच्चा? यस यस यस। यहां देखो जरा, यहां देखो बच्चा, एक एक चीज को समझते चलते हैं। Alcohol reacts with H I, ये बिल्कुल ऑप्शन में है कि अगर आप इसमें अल्कोहल में सारे ऑप्शन को दिखाते चलता हूं, ए ऑप्शन में क्या रिएक्शन बनेगा, तो अगर आप अल्कोहल में एच आई मिलाएंगे, बिल्कुल ये हमारे सिलेबस का रिएक्शन है कि आर आई बन जाएगा, और आर आई बनना इसका मतलब है कि अल्काइल हैलाइड बन गया, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता है। नंबर बी ऑप्शन ले लेते हैं, alcohol reacts with H B R, ये भी हमारे सिलेबस का है कि अगर आप अल्कोहल में एच बी आर मिलाएंगे, पानी बाहर जाता है, आर बी आर बन जाता है, पानी बाहर जाएगा, बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है। Alcohol reacts with HCl in presence of anhydrous, बिल्कुल ये पॉसिबल है, मतलब ये HCl, HBr, HI, ये तीनों रिएक्शन पॉसिबल हैं। ये कहीं ना कहीं लुकास टेस्ट है जो लास्ट वाला मैं लिख रहा हूं, ठीक है, तो ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, इस बात का ध्यान देना, पानी बाहर जाएगा। चौथे की अगर मैं बात करूं डी वाले की, अल्कोहल रिएक्ट्स विद हैलोजन बोला है, आर ओ एच में सी एल टू बोला मिलाने के लिए, भाई गलत गलत गलत, नो रिएक्शन, ये नो रिएक्शन वाला कंडीशन है। और हमको यही पूछा कि कौन है जो अल्काइल हैलाइड नहीं बनाएगा, तो उस हिसाब से हमारा राइट आंसर नंबर डी होगा, जो अल्कोहल के साथ अल्काइल हैलाइड नहीं बनाएगा। कंसेप्ट बता रहा हूं, इसलिए मैंने चारों बताया। डायरेक्टली आंसर बताना होता तो मैं सीधा क्या करता, ए डी मार्क करता, आगे बढ़ जाता। बट मैं आपको कंसेप्ट समझा रहा हूं कि भाई देखो ये भी आप समझ के रखो कि कैसे बनता है, वो भी जानकर रखो, ठीक है। जो सेकंड लास्ट दिख रहा है, नंबर सी वाला जो दिख रहा है, नंबर सी वाले को हम बोलते हैं जनरली कि इसमें जो जिंक क्लोराइड है और जो एचसीएल है, इनके मिक्सचर को हम लुकास रिएजेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? लुकास रिएजेंट बोलते हैं। जो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलता है कि लुकास रिएजेंट के मिक्सचर को हम लुकास रिएजेंट बोलेंगे। कोई डाउट है बच्चा? मजा आ रहा है क्वेश्चन में? ऐसा लग रहा है वाह क्या कंसेप्ट जा रहे हैं सर, अंगार लग रहे हैं, मजा आ रहा है एकदम। यस और नो? बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए, चूज द फॉल्स स्टेटमेंट। ये भी जल्दबाजी में गलती होने वाला क्वेश्चन है।
फॉल्स वर्ड को आप इतना प्रीफर ही नहीं करते हो, मतलब पढ़ते समय ध्यान ही नहीं देते हो, बस क्या देखते हो, अच्छा एस एन वन के बारे में बताने के लिए बोला है, चलो S N one, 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 racemization, अरे पहला ऑप्शन ही सही है, मार्क करो आगे बढ़ो। गलती कर दिया बच्चा आपने। क्वेश्चन को ठंडे दिमाग से पढ़नी बहुत ज्यादा जरूरी है। मतलब आपका जो जोश है, जुनून है, नो डाउट अच्छा है, कॉन्फिडेंस है एस एन वन में, एस एन टू में, बहुत अच्छी बात है, बट बोलते ना होश में कहीं तेरा होश न हो खो जाए, गाना सुने कि नहीं सुने हो? यस, वो हालत ना हो जाए, जोश में कहीं तेरा होश कहीं न खो जाए, तो भाई वो नहीं होना चाहिए कि जोश में आने वाला होश गायब कर दिया तुमने। तो racemization takes place if reaction carried out at chiral carbon in optical active, बिल्कुल सही, एस एन वन में रेसमाइजेशन मिलता है। कैसे मिलता है सर? एक बनता है आपका इन्वर्जन, एक बनता है आपका रिटेंशन, तो एस एन वन में ये बनता है, छोड़ दो। Concentration of nucleophile does not affect the rate of reaction, बिल्कुल सही जवाब है। अगर आपको याद होगा तो rate equal to K, only tertiary carbon के ऊपर ये बंदा डिपेंड होता था इस तरह से, मतलब सर ओएच पिक्चर में नहीं आता था, बिल्कुल नहीं आता था, तो न्यूक्लियोफाइल के ऊपर ये डिपेंड नहीं करता है। It is a single step mechanism, ये झोल लग रहा है, पक्का झोल लग रहा है, पक्का झोल है सर, गारंटी बोलता हूं। क्यों सर, क्यों झोल लग रहा है? क्योंकि बच्चा सिंगल स्टेप हो ही नहीं सकता है। नहीं ये हो नहीं सकता S N one single step बन जाए। आपको बता दूं कि एस एन वन जो है वो टू स्टेप का रिएक्शन होता है, जिसको नहीं पता है, और एस एन टू जो है वो वन स्टेप का होता है। समझ में आया बच्चा? और जो टू स्टेप का होगा उसमें इंटरमीडिएट बाय डिफॉल्ट आएगा, इंटरमीडिएट का आना बनता है, इधर पे नो इंटरमीडिएट। यहां से चीजें काफी आसान हो जाएंगी आपके लिए। एक और कॉन्सेप्ट आपने S N one S N two में ऐड कर दिया। क्या कॉन्सेप्ट ऐड किया सर? कि एस एन वन में दो स्टेप होते हैं, यहां पर बोला सिंगल स्टेप। अरे सर पक्का ये आंसर होगा, गारंटीड ये आंसर होगा, बिल्कुल सही, सी हमारा एकदम सही आंसर है। लेकिन सर एस एन वन के बारे में पूछा है, बोला है which of the following statement is correct about S N one. नहीं ना बच्चा, तू अपने आप से सोच रहे हो, क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ रहे हो तुम। Which choose the false statement बोला है, फॉल्स वर्ड को भूल जा रहे हो क्या? अब समझ में आया, अब समझ में आया, अब समझ में आया, मजा आ रहा है एकदम, लेवल के क्वेश्चन हो रहे हैं बहुत जबरदस्त। Which of the following is not, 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 again थोड़ा सा आपको लगा सर रिपीटेशन वाला क्वेश्चन है, बट ट्रस्ट करो 2023 का क्वेश्चन है। क्या है सर क्वेश्चन? क्वेश्चन में बोला है, क्वेश्चन में बोला है, देखो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं सेम था मुझे लग रहा है, अगर आप ऑब्जर्व करें तो सेम ही क्वेश्चन दिख रहा है मुझे, बट ऑप्शन को तो उन्होंने क्या किया, एक में इथेन, प्रोपेन को 2 नंबर पे डाल दिया, ब्यूटेन को 3 नंबर पे, हेक्सेन को 4 नंबर पे, ऑप्शन स्विच कर दिया है। और ये 2023 में आया था, वो क्वेश्चन किसी और ईयर में था, लेकिन ये 2023 में आ गया। अब समझ में आ रहा है क्वेश्चन का लेवल धीरे धीरे पता चल रहा है आपको, मजा आ रहा है। क्या क्वेश्चन था सर, ये पीछे कराया था वही क्वेश्चन था। यस, एक बच्चा बोला सर ब्यूटेन आएगा, एक बच्चा तेरे लिए दोबारा क्वेश्चन आ गया।
क्या बोल रहा है, एक कंसेप्ट सिखा देता हूं मैं। आर एक्स में जब सोडियम लेंगे और उसमें जब आप आर डैश वाला एक्स मिलाएंगे ड्राई ईथर के साथ में, तो पहला कंपोनेंट बनेगा आर आर, दूसरा बनेगा आर डैश आर डैश और तीसरा बनेगा आर आर डैश। मजा आ रहा है बहुत ज्यादा। उस हिसाब से मिथाइल का डबल इथेन, प्रोपाइल हेक्सेन, दोनों का मिक्सचर ब्यूटेन, तो जो नहीं बनेगा वो एक ही बंदा है, प्रोपेन नहीं बनेगा, जो हमने पीछे बताया था और जो साथ में ये भी बताया था आपको कि ये क्वेश्चन आपको वहां पूछा गया था, यहां पर वापस से रिपीट हो गया एक तरह से। ये लो मेरे भाई, ये लो, ये लो, ये लो, ये क्वेश्चन फ्लोर पे आया, ये लो, ये लो, अब सॉलिड मस्ती छाई। बोलो बच्चा, identify the reagent A in the following conversion. क्या बोल रहे हैं सर कि आपने ए का पता लगाओ फॉलोइंग कन्वर्जन में, मतलब अल्काइल हैलाइड में ए मिला है तो अल्काइल नाइट्राइट बनता है। सर कमाल की बात करते हो आप, कमाल की बात कर रहे हो सर, ये कैसे हम कर पाएंगे? यस, ये कैसे हम कर पाएंगे सर? हम भोले से मासूम से बच्चे इतना खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन कैसे कर पाएंगे? चलो आपको दिखाता हूं। आर एक्स नाम सुना है? बिल्कुल सुना है। अब आर एक्स में अगर मैं, मैं आपको दिखाता हूं, पहले सारे ऑप्शन दे देता हूं। यहां पर क्या बोला है, एक होता है के एन ओ थ्री, सर नाम है पोटेशियम नाइट्रेट, एक है N N O three sodium nitrate, A G N O two silver nitrite, K N O two potassium nitrite. हमको चाहिए नाइट्राइट। उस हिसाब से जो आपको सर ने फुल फॉर्म बताया है उस हिसाब से ए और बी तो पहले ही टाटा बाय बाय हो गए। क्यों टाटा बाय बाय हो गए? Because हमको नाइट्रेट नहीं बोला है, नाइट्राइट बोला है। क्या बोला है बच्चा? नाइट्राइट बोला है। कळलं काय? ओ बाळांनो, कळलं तुम्हाला? हे बघून घ्या, बघून घ्या, बघून घ्या। काय भेटलं सर? आन्सर भेटला का तुम्हाला? हे पटकन बघून घ्या। आता आम्ही काय करणार, हे आहे आर एक्स, हे आर एक्स मध्ये हे जो आन्सर आहे ए गेले गेले, सी आणि डी फिफ्टी फिफ्टी। आपण काय कर-, करू शकते सांगा मला सर? आपण ना एजी एनओ टू किंवा आर एक्स मध्ये के एन ओ टू हे दोघांनी टाकू शकते। बोलो सही बात है, सही बात है। दोनों ही हम क्या कर सकते हैं बच्चे, बड़े आसानी से लिख सकते हैं। लेकिन सर आंसर कौन सा आएगा? अरे वो तो बताओ आंसर कौन सा आएगा। बस उसी की तैयारी चल रही है। अगर आपको बोला गया अल्काइल हैलाइड से अल्काइल नाइट्राइट बनाना है बच्चा, तो आपका दिमाग चलना चाहिए। जो AgNO3 दिख रहा है ना, यस सर, इसको सही मायने में हम कैसे लिखते हैं? Ag O N double bond O. बोलो ये बात समझ में आई? ये बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आई सर। सर के को कैसे लिखेंगे? K O double bond N O, K को हम ऐसे लिखने वाले, चलो दोनों को मैंने पर्पजली ऐसा लिख दिया है ताकि आपके लिए चीजें एकदम आसान हो जाएं। अब इंडिया वांट्स टू नो, चलो बताओ कि इसमें क्या बनेगा, इसमें क्या बनेगा। Everyone in the chat box, जल्दी से दोनों का प्रोडक्ट बताओ, फॉर्मूले के रूप में बताना, मुझे नाम लिख के मत देना, फॉर्मूले के रूप में, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि किससे अटैक करेगा। What will be the correct attack, जल्दी बोल बच्चा, जल्दी बोलो। अरे मेरे भाई चैट देख रहा हूं यार, आप लोग का चैट देख रहा हूं मैं, चैट देख रहा हूं। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ओ मेरे भाई इधर फोड़ दिए पब्लिक, पब्लिक फोड़ रही है मजबूत, एकदम मजबूत। स्वार्ट्स रिएक्शन है ना ये? अरे भाई कौन है बच्चा ये? स्वार्ट्स रिएक्शन नहीं है बच्चा, लॉ ऑफ हिल्स, ये स्वार्ट्स रिएक्शन नहीं है। अरे मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, सर ये कौन सा रिएक्शन है? ये रिएक्शन जो है ना बच्चा आपका न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन था। समझ में आया? समझ में आया क्या? एवरीवन इन द, मुझे नहीं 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 नहीं, वन बोल रहे हैं नाइट्रो अल्केन बनेगा, बहुत बढ़िया। Yes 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 yes, confusion ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता नहीं। जल्दी से बोलो, मैं बना दूं आंसर। इधर एक बच्चा, एक रूल था कि जब कभी भी AgONO रिएक्ट करेगा तो इनके बीच में ना कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। कौन सा बॉन्ड बनता है? Covalent bond. तो जब ये टूटेगा ना तो इसके ऊपर माइनस नहीं आएगा। क्या बोल रहे हो सर, ये तो नया कंसेप्ट आ गया, एकदम एकदम नया कंसेप्ट आपने ले लिया। मतलब कि इसका मतलब आप ये बोलना चाह रहे हो कि ये भाई साहब प्लस बनेंगे बट ये माइनस नहीं बनेगा। जी हां, ये सच बोल रहा हूं, माइनस नहीं बनेगा। समझ में आया बच्चा? समझ में आया मैंने क्या बोला? तो इसका मतलब ये हुआ कि जब ये Ag और X जब आपस में रिएक्ट करेंगे तो यहां पर आंसर बनेगा R के साथ NO2, that is called as nitro. N से अटैच हुआ तो नाइट्रो बोलने का, नाइट्रो अल्केन। समझ में आया क्या? और इधर पे क्या होगा बच्चा, इधर पे सीन होगा तुम्हारे साथ में। क्या सीन होगा सर? ये प्लस हुआ ना तो ये माइनस। लेकिन सर ऐसा क्यों? वाई वाई वाई? इसलिए बिकॉज एजी और ओ, एजी की रिएक्टिविटी कम होती है, इसकी वजह से ये क्या करेगा बच्चा, कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा। ये कौन सा बॉन्ड बनाएगा? कोवेलेंट बनाएगा, प्लस माइनस नहीं बनाएगा, ध्यान देना, प्लस माइनस नहीं बनाएगा, ये प्लस माइनस नहीं बनाता है। यहां पर प्रॉपर प्लस माइनस बनेगा। तो जब ये भाई साहब यहां से उड़ेंगे, यहां से उड़ेंगे तो ये ओ के साथ जाके अटैक करेगा, मतलब जिसकी हमें तलाश थी वो यहां पर मिलेगा। सर इतना डिटेल में क्यों ले रहे हो? मैंने पहले ही बोला एक एक एमसीक्यू डिटेल में लेने वाला हूं ताकि आपको कंसेप्ट पूरा का पूरा समझ में आए, लॉजिक पूरा पूरा समझ में आए। यहां पर सिर्फ ऐसे चलो डी आंसर है फट, वो मैं भी कर सकता हूं, वो मुझे पता है आंसर क्या है, लेकिन कंसेप्ट जानना जरूरी है बिकॉज बहुत सारे बच्चे शायद इसको सीखने के बाद इसके टाइप के क्वेश्चन को फोड़ देंगे। तो राइट आंसर होने वाला है नंबर डी, एकदम सही। कुछ बच्चे बोल रहे थे नंबर डी, कुछ बच्चे नंबर सी लेके कंफ्यूज थे, मैंने 50-50 पहले ही दे दिया था। तो राइट आंसर होने वाला है आपका बहुत सही तरीके से के NO3 is KNO2, sorry KNO2 is correct answer, because ये जो आंसर बनता है ना इसका नाम है अल्काइल नाइट्राइट जब O से बनेगा, और इसका नाम है नाइट्रो अल्केन। लिख दिया मैंने आपके लिए। यस, देख लो, कोई डाउट है बच्चा? अब समझ में आया कंसेप्ट, याद रहेगा पूरा लंबे समय तक याद रहेगा, एग्जाम तक याद रहेगा। अगला क्वेश्चन चमचमाता हुआ आपके लिए ये रहा, दो हजार, 2021 का क्वेश्चन। बहुत मजा आ रहा है यार 2021 वाले क्वेश्चन में, तो क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बढ़िया लग रहा है कि नहीं? सेशन को लाइक हो गया, सब लोग कर लिए लाइक, और जितने बच्चे कमेंट में हैं वो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं यार, जो चैट में बोलते ना कि लगातार आंसर दे रहा है यार, लेकिन जो सिर्फ देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, कब सब्सक्राइब करोगे यार, कब करोगे? यस, हमारी एनालिटिक्स बताते हैं YouTube के यार मैक्सिमम बच्चे जो हैं चैनल पे एंजॉय तो बहुत करते हैं, कमेंट करते हैं, ठीक है, मस्त एकदम एंजॉयमेंट लेते हैं, लेकिन यार सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो? पैसा थोड़े मांग रहा हूं आपसे, कोई चार्जेस नहीं है, EKLAVYA BATCH पूरी फ्री है। ये सेम कंटेंट जो है ना बच्चा आपको क्रैश कोर्स में करवाएंगे, लूट लेंगे आपको, बोलेंगे ये क्रैश कोर्स है, इसके पैसे पे कर दो, मार्केट में चल रहा है क्रैश कोर्स। ये चीज आपको इतनी क्वालिटी वाली चीज आपको फ्री में मिल रही है YouTube के ऊपर, बिल्कुल फ्री में मिल रही है। आया समझ में? और हम जो क्रैश कोर्स लाएंगे बच्चा, हमारे बच्चों के लिए हम फ्री किए हुए हैं कि भाई तो हमारे टॉपर मेन बैच में है, डिटेल बैच में है, तो क्रैश कोर्स तेरे को फ्री मिलेगा। तो अगर आपको क्रैश कोर्स चाहिए तो आप भी प्रो बैच ज्वाइन करो, आपको क्रैश कोर्स एकदम फ्री है। मतलब प्रो बैच का डिटेल साथ में एक और पीछे से रिवीजन, अलग लेवल का सुकून। यस और नो? ये रहा आपके सामने चमचमाता हुआ मुस्कुराता हुआ ये क्वेश्चन तो मुझको आता हुआ। Which of the following reaction is used for conversion of alkyl chloride, alkyl chloride to alkyl iodide? Sir आज ही आपने बताया शॉर्ट्स और फिंकेलस्टीन आपने पढ़ाया था मुझे, तो मैं ये कैसे भूल सकता हूं? ये कौन सा रिएक्शन है? फिंकेलस्टीन रिएक्शन है। सर कैसे ये हुआ, कैसे ये हुआ? देखो यहां पर ये इस तरह से, ये इस तरह से हुआ। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो बोला है अल्काइल क्लोराइड मतलब आर एक्स को आर आई के रूप में कन्वर्ट करो, और यहां पर एन ए एक्स बाहर, ये सारे रिएक्शन होते हैं एसीटोन के प्रेजेंस में, और ये हमारा आंसर बन गया चमचमाता हुआ एकदम, जिसकी हमें तलाश थी, Finkelstein reaction without any doubt. Concept पीछे आ चुका है इसीलिए ज्यादा नहीं करूंगा क्योंकि कंसेप्ट हमने पीछे बता ही दिया आपको बाय डिफॉल्ट। अगला question, which of the following compound has lower, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ट्रस्ट करो। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि क्या क्या कंसेप्ट आपको घिस रहा है इस चैप्टर में, और वो देखो उसके ऊपर क्वेश्चन आ भी गया। यस, देखो बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर क्वेश्चन गारंटीड है, क्योंकि ऑर्गेनिक्स अगर आप डील करेंगे ना तो बॉइलिंग पॉइंट ना पूछे यार, ये एग्जामिनर के मतलब बोलते हैं ना शान के खिलाफ है कि मैंने बॉइलिंग नहीं पॉइंट नहीं पूछा तो क्या पूछा ऑर्गेनिक में, गारंटीड पूछते हैं, गारंटीड पूछते हैं, याद रखना। समझ में आया? यस, चलिए क्वेश्चन क्या है सर? क्वेश्चन क्या है? Which of the following compound has a lower boiling point? Lower boiling point क्या है सर लोअर बॉइलिंग पॉइंट? कल एक बच्चा बोला था सर आप कल बहुत फास्ट जा रहे हो, आज एक बच्चा बोल रहा है सर आप बहुत स्लो जा रहे हो। मजा बहुत आ रहा है भाई। पब्लिक है, अपने अपने प्रिपरेशन है, अपने अपने फंडे हैं। जिस बच्चे का प्रिपरेशन बहुत जबरदस्त हुआ रहेगा उसको लगेगा यार कितना स्लो जा रहे हैं, और जिसको लग रहा है कि यार पहली बार चैप्टर पढ़ा है मैंने, सर इतना उड़ा क्या रहे हो, अरे थोड़ा स्लो जाओ जरा, थोड़ा और स्लो जाओ। Which of the following compound has a lower boiling point? तो याद रखना बॉइलिंग पॉइंट के लिए ना एक कंसेप्ट याद रखो, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है, आपको एकदम ये कंसेप्ट समझो ना एकदम जगा देगा एकदम। बॉइलिंग पॉइंट जो होता है, पहला तो जो ब्रांचेस होते हैं, नो डाउट ये एकदम फेमस जो होता है कि भाई ब्रांच वाले का बॉइलिंग पॉइंट कम और स्ट्रेट चेन का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा। अगर सेम कंपोनेंट है तब की बात कर रहा हूं, ठीक है, सेम कंपोनेंट है तब की बात कर रहा हूं, मतलब आइसोमेरिक के लिए। या फिर मोर मॉलिक्यूलर मास, अगर अलग अलग कंपोनेंट है तो more molecular mass more boiling point, more boiling point. और सर हमको जनरल बता दो जरा एक, और आप ऑर्गेनिक से डील कर रहे हो ना तो ये अपने जहन में बिठा लो, अगर मॉलिक्यूलर मास सेम हो गया तो भी याद रखो कि अल्कोहल, सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा, उसके बाद सेकंड नंबर पे अल्कोहल रहेगा। इन दोनों को याद करो, उसके बाद किसी का नंबर लगेगा, इन दोनों के बाद ही किसी का नंबर लगेगा। आया समझ में? यस यस यस। चलो ये रहा आपके सामने। तो क्वेश्चन जरा देखते हैं। Fluoromethane, iodomethane, bromomethane, chloromethane, sir सब में कार्बन सेम है, एक कार्बन दो कार्बन, एक कार्बन, सॉरी एक, एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन, लेकिन सब में हलाइड अलग अलग है। तो हम हलाइड की मदद से पहचानेंगे किसका मॉलिक्यूलर मास क्या पूछा है, लोवेस्ट के हाईएस्ट, लोवेस्ट किसका मॉलिक्यूलर मास सबसे कम होने वाला है। दिमाग चलाओ जरा, इस क्वेश्चन के आंसर की बात कर लेते हैं। ये क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चा, यहां पे लिख देता हूं मैं आंसर। तो क्या होगा बच्चा, एक कंपोनेंट है आपके लिए सी एच थ्री एफ, ये सबसे लोवेस्ट इसलिए होगा, सबसे लोवेस्ट बॉइलिंग पॉइंट। फिर इसके बाद आएगा C H three C L, फिर इससे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट आएगा C H three B R, और सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट आएगा C H three I. Why sir why? Because fluoro जो है ना बच्चा लोवेस्ट मोलार मास या लोवेस्ट एटॉमिक मास दिखाएगा इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर, या बोल सकते हो इस पर्टिकुलर सीरीज में। और आई जो है ना बच्चा वो इस हेलोजन के अंदर हाईएस्ट एटॉमिक मास दिखाएगा। अब समझ में आया? अब समझा sir, due to low mass हमारा राइट आंसर नंबर ए हो जाएगा। मास कम होने की वजह से ए आंसर को चूज किया गया है। मजा आ गया बच्चा? यस यस। बी क्यों नहीं? बी क्यों नहीं? बिकॉज बी आइडो सबसे ज्यादा मास वाला है, ज्यादा मास वाला है तो ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा। More molecular mass, more molecular mass लिखना भूल गया भाई मैं, मोर मॉलिक्यूलर मास याद रखो, मोर मॉलिक्यूलर मास More molecular mass more boiling point, more molecular mass more boiling point. ऐसा लग रहा है, वाह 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 वाह, कंसेप्ट के साथ खेलने में अलग ही मजा आ रहा है। एक और क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है और ये आया है क्वेश्चन आपकी फरमाइश पर 2022 से। 2022 से ये क्वेश्चन निकला है। क्या क्वेश्चन है यार, देख के फील आ रहा है कि सच में यार जो बोला गया था ना कि यार क्वेश्चन निकल रहा है ढंग के। देखो 2022 का क्या बढ़िया क्वेश्चन है। सर ये क्वेश्चन तो अभी अभी आपने कराया था, ऐसा लग रहा है आपको, ऐसा लग रहा है, ऐसा फील आ रहा होगा ना कि अरे अभी अभी तो किया था हमने, अरे पांच ही मिनट तो हुआ सर, अभी अभी तो हुआ है, यस अभी अभी तो आपने कराया था इसे क्वेश्चन को। देख बच्चा ध्यान से, identify the compound which undergoes SN1 mechanism. SN1 mechanism जो कराया था वो SN2 था, ये SN1 आ गया और बोला है मोस्ट फास्टली। बाप रे बड़ी जल्दी है इसको। देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। पहला कंडीशन सर SN1 तो वही दिखाते हैं ना जो टर्शरी वाले होते हैं, तो SN1 के लिए हम क्या ढूंढेंगे, टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी। तो फिलहाल मेरा एम है टर्शरी ढूंढने का। चलो मिशन टर्शरी स्टार्ट किया जाए। अगर वहीं से हमारा आंसर मिल गया तो टेंशन ही खत्म। ये है सेकेंडरी, लिख दो यहां पर, ये सेकेंडरी है, ये अटैच है एक दो तीन, अरे यार ये मिल गया टर्शरी। सी फिलहाल आंसर लग रहा है, बाकी देख लेते हैं बाद में। ये भी सेकेंडरी है सर और ये भी प्राइमरी, तो प्राइमरी हो गया, छोड़ दो इसको। तो ये तो एक ही अटेम्प्ट में आंसर आ गया, राइट आंसर है नंबर सी। मजा आया, मजा आया, मजा आया। ये उन्हीं को समझ में आएगा जो कंसेप्ट के साथ खेल रहे हैं, जो ऐसे स्ट्रक्चर देख के बेहोश हो रहे हैं ना, वो तो भाई बेहोश ही रहेंगे। कंसेप्ट के साथ खेलना सीखो। S N one S N two जाके देख बच्चा मेरा लेक्चर, तेरे को समझ में आएगा। बाबू की स्टोरी वहां पर बताऊं मैं। S N one S N two क्या है यार, एक बॉलीवुड मूवी का लव स्टोरी है, खत्म। जो बच्चे बैठे उनको मालूम होगा क्या है S N one S N two, ठीक है। तो जाके देखो एकदम धमाल हो जाएगा आपके लिए। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following reaction is used to prepare toluene from bromobenzene. कब आया था सर ये क्वेश्चन? ये क्वेश्चन आपकी फरमाइश पर रखा गया है, 2022 का क्वेश्चन है। 2022 में एक पूछा गया क्वेश्चन है, मजेदार एकदम धमाकेदार अंगार। जल्दी बोलो, आपसे आंसर चाहता हूं पहले। बोलो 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 जल्दी बोलो। Which of the following reaction is used to prepare, क्या बोला है, टॉलिन बनाना है, लेकिन बनाना है ब्रोमोबेंजीन से। सर टॉलिन तो कुछ ऐसा दिखता है ना, जरा देखो एक मिनट देख लेते हैं टॉलिन कैसा दिखता है। टॉलिन तो सर ऐसा कुछ दिखता है, ऐसा क्यों लग रहा है कि ये ऐसा क्वेश्चन कुछ पीछे आपने कराया था। इसको बोलते हैं टॉलिन, मतलब बेंजीन और अल्काइल हैलाइड दोनों बोला है। तो सर इसको बनाने के लिए क्या मैं ऐसा कुछ ले सकता हूं कि C H three C L फिर सोडियम फिर बेंजीन के ऊपर सी एल, क्या कुछ ऐसा हम कर सकते हैं? बिल्कुल सही जवाब, ये आपका आंसर एकदम सही है। ड्राई ईथर के प्रेजेंस में अगर हम ऐसा कुछ करें तो आंसर बन जाएगा। सर इसका नाम क्या था? बड़ा ही अजीबो गरीब नाम था, अजीबो गरीब नाम नहीं था भाई, इसका नाम था वर्ड्स, क्योंकि अल्काइल हैलाइड है, और इन भाई साहब का नाम था फिटिग। ये दोनों जन मिले तो एक बढ़िया सा रिएक्शन हो गए। तुम मिले दिल खिले और रिएक्शन को क्या चाहिए। राइट आंसर नंबर सी हो गया है। मजा आया? Wurtz Fittig reaction is correct answer. मजा आया? क्या बोलती पब्लिक? यस, फुल धमाल हो रहा है। यस और no? Yes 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 बोलो। आधी पब्लिक तो बोलेंगे सर हमारे साथ में कुछ अलग ही सीन चल रहा है। क्या चल रहा है बच्चा? पता नहीं सर, पता नहीं, कुछ अलग ही चल रहा है। क्यों आज कल नींद कम ख्वाब ज्यादा है, लगता है प्रीलियम बड़ा जल्दी आने वाला है। कुछ वैसा ही चल रहा होगा आपके लाइफ में। कितने लोग इस बात से सहमत है, इस गाने से सहमत है, इस मेरे थॉट से सहमत रहेंगे कि हाँ सर ऐसा ही कुछ हो रहा है हमारे साथ। यस, नींद कम आ रही है, ख्वाब ज्यादा आ रहा है, ज्यादा सोच रहा हूं मैं, बस सोचे जा रहा हूं, पढ़ाई कम हो रही है, सोच बहुत ज्यादा आ रहा हूं मैं। ये नहीं किया तो ये होगा, ये नहीं किया तो ये होगा, अगर ये कर लूंगा तो ये होगा, अरे ये चैप्टर नहीं किया तो ये तो छूट गया मेरा। मतलब ख्वाब में बड़ा ज्यादा जी रहे हो आप लोग। यार सब कुछ छोड़ो, हटा सावन की घटा, बस एक चीज करने का क्या, आज अभी से एक चैप्टर लेकर बैठता हूं, जो होगा देखा जाएगा बाकी चैप्टर का, पहले ये चैप्टर खत्म करता हूं। ये एटीट्यूड लेकर बैठो, ये एटीट्यूड लेकर बैठो, मैं बोलता हूं आपको कोई नहीं रोक सकता आपको अच्छे मार्क्स लाने से, अच्छे मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सकता आपको। आया समझ में? तो बस अपने दिमाग में, अपने जहन में इस चीज को सेट कर लो। Which among the following is allylic halide? Sir allylic concept क्या है सर? अलाइलिक का मतलब होता है कार्बन कितना भी होने तो उससे फर्क नहीं पड़ेगा, बट लास्ट में जो एक्स है ना बच्चा, वो प्राइमरी नेचर पे, उसके बाजू वाला कार्बन जो है ना डबल बॉन्ड होना चाहिए। सर ऐसा कितना भी कार्बन चलेगा, कितना भी चलेगा, उससे फर्क नहीं पड़ने वाला है। मतलब हमारा मेन एम ये है कि ये जो कार्बन है वो sp3 का नेचर है, बिकॉज सिंगल बॉन्ड बना रहा है, और उसके बाजू वाले लोग ना डबल डबल बॉन्ड बनाने चाहिए। That concept is called as allylic concept. याद रहेगा अच्छे से। इस कंसेप्ट को हम क्या बोलते हैं बच्चा? अलाइलिक कंसेप्ट बोलते हैं। और ऐसा आपको ढूंढना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा। सर sp3 मिल गया, अरे डबल बॉन्ड तो ढूंढ जरा। सर बेंजीन मिल रहा है, सर sp3 मिल गया, डबल बॉन्ड नहीं क्या बाजू में? हाँ सर, तो मार्क कर बच्चा, मार्क कर जरा आंसर। राइट आंसर होगा नंबर सी। क्या ये कंसेप्ट याद रहेगा? क्या ये कंसेप्ट याद रहेगा? जल्दी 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 बोल दो, बोल दो। ये रहा डबल बॉन्ड, ये रहा डबल बॉन्ड और ये रहा sp3। मजा आया एकदम, मजा आया। क्या बोलती पब्लिक? यस यस यस, बहुत बढ़िया भाई, क्या बात है, फुल हंगामा मचा के रखे एकदम। साढ़े पांच सौ बच्चे लगातार एकदम यहां से हिलना नहीं चाहिए। क्वेश्चन मैं आपके लिए लिए जा रहा हूं, लिए जा रहा हूं। क्या क्वेश्चन है भाई। और ये क्वेश्चन ना आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन एक्चुअल में इस चैप्टर का नहीं है। सिल्वर अमोनिया देख के हमारी टीम ने डाला होगा, यहां सिल्वर अमोनिया आ गया या नाइट्रेट आ गया है, NO2 वाला पैटर्न समझ के उन्होंने इसमें डाल दिया है। बट ये क्वेश्चन कहां का है बच्चा जरा बोलो। ये क्वेश्चन सही मायने में है अल्डिहाइड कीटोन।
and carboxylic acid का क्वेश्चन है। कहां का क्वेश्चन है ये? Aldehyde, ketone and carboxylic acid 2023 का है, लेकिन मजेदार क्वेश्चन है यार, मतलब मजेदार है। ऑर्गेनिक से खेल रहे हो तो ये सब आना चाहिए। क्या है सर? बोल रहे हैं कि सिल्वर प्रेसिपिटेट किसमें बनता है। आपको बता दूं कि ये जो टेस्ट है ना बच्चा, टॉलेंस रिएजेंट के नाम से फेमस है। और ये टॉलेंस रिएजेंट कौन दिखाता है सर? सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ कौन दिखाता? अल्डिहाइड दिखाता है। याद आया? तो जब आप अल्डिहाइड को टॉलेंस के साथ करते हो तो ये बन जाता है कार्बोक्सिलेट आयन इस तरह से, और सिल्वर का जो प्रेसिपिटेट होता है कोटिंग वो जाके नीचे जमा होता है, इसको बोलते हैं सिल्वर मिरर टेस्ट। तो कौन बनाया बच्चा ये? अल्डिहाइड। सर अल्डिहाइड है कौन यहां पर वो बताओ। अल्डिहाइड यहां पर इथेनल है, ethanal. Aldehyde is ethanal, ethanal. मजा आ रहा है, मजा आ रहा है एकदम। यस और नो? यस। थोड़ा सा सदमा लगा होगा इस क्वेश्चन को देख के, सर ये कहां से आ गया। 2021 का एक और बढ़िया क्वेश्चन, आपके इंतजार में कब से बैठा ये क्वेश्चन, मेरा नंबर अब आएगा, मेरा नंबर अब आएगा, आ गया नंबर, और इसका आंसर आप देंगे। Everyone in the chat box जल्दी से हंगामा मचा दो। सर ये कौन सा क्वेश्चन, किस टाइप का क्वेश्चन है, जरा पढ़ लेते। क्लोरोबेंजीन में ए मिलाया एन एनहाइड्रस AlCl3 के प्रेजेंस में, तो वन क्लोरो एसिटोफिनन बनता है। देखो एसिटोफिनन का बन, मतलब है कि कहीं ना कहीं ये फ्रीडल क्राफ्ट वाला रिएक्शन है, और एसिटो बना है तो फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन बना है, मतलब क्लोरोबेंजीन ऐसा रहा होगा, ऐसा रहा होगा। देखो जरा यहां पर ऐसा कैसा सर, ये मैंने ले लिया है क्लोरोबेंजीन, इसमें मिलाऊंगा मैं C H three C double bond O C L, ये मैं मिला सकता हूं because ये चीज ना A L C L three के साथ मिलकर टूट जाती है। देखो यहां पर क्या होता है मैं आपको बता रहा हूं, देखो A L C L three भाई साहब क्या है, देखो आपको दिखाता हूं मैं। A L C L three को अगर हम तोड़ेंगे ना इस तरह से तो आपको खुद लगेगा कि सर A L C L three के पास जो ए एल है उसके पास यहां पर एक दो तीन चार पांच छह, मतलब टोटल छह इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, जबकि एक एलिमेंट को स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? पूरे आठ, पूरे आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। लेकिन सर यहां पर कितना है? मात्र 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 छह इलेक्ट्रॉन। ऐसे केसेस में A L C L three क्या करेगा? इस Cl को बिस्किट फेंकेगा, क्या बोलेगा? अरे बन जा तू मेरी रानी, तुझे महल दिला दूंगा। और इसके इस बिस्किट में ये A L C L three जो पगली है ना फंस गई, फंस गई है। कैसे फंस गई? सी डबल बॉन्ड ओ इसके साथ इलेक्ट्रॉन लेकर बनाई थी, और सी डबल बॉन्ड ओ बड़ा भरोसा करता था, जान छिड़कता था बेचारा अपना Cl के ऊपर। अब इसने क्या की, चूना लगाकर किसी और के साथ फुर्र, और जब ये इलेक्ट्रॉन सी डबल बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन भी चला गया तब ये भाई साहब बन गए प्लस आयन। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया। और जब ये प्लस बन गए तो यही प्लस आकर बेंजीन के चक्कर लगा रहा है, दो नंबर पे चार नंबर पे घूम रहा है इलेक्ट्रॉन की तलाश में। बस यही आंसर है भाई, यही इसकी दास्तान है, यही इसकी कहानी है, यही इसकी दुख भरी दास्तान है। देख लो ये Cl दो नंबर पे आ जाएगा, C double bond O C H three अपने आप को स्टेबल करने के लिए चार नंबर पर भी चक्कर लगाया बंदे ने, है कि नहीं? यस, तो this is the whole story, this is the whole story, this is the whole story. मजा आ गया सर। इसका राइट आंसर क्या होगा? क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर होने वाला है acetyl chloride, acetyl chloride correct answer होगा। बोलो समझ में आया? यहां पर टू क्लोरो आना चाहिए ऑफिशियल अगर नाम के हिसाब से देखेंगे तो वन क्लोरो दिया है, बुक में दिया हुआ है या क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है, बट यहां पर ऑफिशियली टू क्लोरो आना चाहिए because, because इसके रिस्पेक्ट में एक दो नंबर है। बट इस पे मार्क्स आपको ऐसा नहीं कि इसके आपने ऑब्जेक्शन उठा दिया तो आपको मार्क्स मिलेंगे, because सारी चीजें सेट है। अगर फोर क्लोरो एक ऑप्शन में आपको मैच हो गया तो वहां से आपको क्या होगा बच्चा, इस आंसर से भी आप पता लगा सकते हो कि राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो राइट आंसर आपका डी एकदम परफेक्ट है, कोई दिक्कत। अगला क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो एक दर्द होता है, सर दर्द होता है बहुत सारे बच्चों के लिए, ऐसे क्वेश्चन में फोड़ना मैंने कई बार देखा है ऐसे क्वेश्चन में बेहोश होते हुए। यस यस यस, मैं चाहूंगा कि इस क्वेश्चन को पूरा शिद्दत के साथ देखा जाए, कंसेप्ट के साथ देखा जाए। क्या बोल रहा है ये? Two chloro two methyl butane को जब मैं सोडियम से मिलाता हूं तो क्या बनेगा? अब आपको पता है कि सोडियम वर्ड आते हैं ये वर्ट्ज रिएक्शन बन जाता है। ये कौन सा रिएक्शन बन जाएगा बच्चा? पहली बात ये वर्ट्ज रिएक्शन बन जाएगा। This is basically Wurtz reaction. अच्छे से सेट करो दिमाग को, ये वर्ट्ज रिएक्शन है। सर ये तो समझ में आ गया वर्ट्ज रिएक्शन, बट होगा कैसे? वर्ट्ज रिएक्शन क्या बोलता है कि मैं एक ही चीज को दो बार रिपीट करूंगा। Two chloro two methyl butane, butane मतलब एक दो तीन चार, मैं ऐसे लिख रहा हूं। क्यों सर? Because सामने सीएल आना चाहिए। हमको बोला है ना कि एक दो नंबर पे क्लोरो और दो नंबर पे मिथाइल, मतलब ऊपर सी लगा दो। यस, देखो यहां पर एक दो तीन चार, अगर मैं लॉन्गेस्ट कार्बन चेन की बात करूं तो ये मेरा हो गया लॉन्गेस्ट कार्बन चेन। अब जरा पढ़ो क्या लिखा है, एक दो, दो नंबर पे क्लोरो, दो नंबर पे मिथाइल। सबको समझ में आया? मिथाइल पे सी एच थ्री ले लो। अब इसी चीज को दो बार मिलाना है, तो सर इसी चीज को मैं उल्टा करके मिलाता हूं। यहां पर Na रहा होगा और इसी को उल्टा करके मिलाता हूं कि ये Cl है, ये C के ऊपर सी एच थ्री होगा। यस, ये C है, C से अटैच कर दो एक, इससे अटैच कर दिया बच्चा मैंने Cl। अब इसके बाद इसके ऊपर अटैच है तो यहां पर एक दो ए, एक दो तीन, एक नीचे भी अटैच करना पड़ेगा अपने को। देख लो पहले, एक दो तीन चार, परफेक्ट हो गया। जरा चेक कर बच्चा, चेक कर पहले, देख मैं कैसे दिखा रहा हूं। ये मेरा लॉन्गेस्ट कार्बन चेन हो गया। आपको समझाते चलता हूं ताकि आप कहीं पर बेहोश ना होने पाए, नहीं तो मालूम पड़े कि भाई पब्लिक बेहोश हो गई, मम्मी घर पे मुंह पे पानी मार रही है, <laughs> लड़का मालूम पड़ा ऐसे मोबाइल देखते देखते गिर गया, मम्मी मुंह पे पानी मारे, मेरे बच्चे को क्या हो गया, मोबाइल देखते देखते इसको चक्कर आ गया, उसको ही नहीं पता कि वो रिएक्शन देख लिया, वो हाई वाला रिएक्शन देख के बेहोश हो रहा है। इधर देख बच्चा, अब क्या होगा सर, एक दो तीन चार, एक दो नंबर पे सीएल, दो नंबर पे मिथाइल, एक दो नंबर पे सीएल, दो नंबर पे मिथाइल, सेट है पूरा। यहां से टू एन ए सी एल बाहर, दो से मल्टीप्लाई कर दो बेसिकली। इतना सब इज्जत नहीं देना है एंट्रेंस के एग्जाम में, बट आप सीख रहे हो इसलिए आपको इतना इज्जत से बता रहा हूं, ठीक है। अब क्या करना है, सबको चिपका दो। यस चिपका दो, आपका आंसर चमचमाता हुआ आ जाएगा। देखो अलग कलर से लेता हूं, एक दो तीन, एक दो तीन, नीचे एक ब्रांच आ गया है और ये ब्रांच सी एच थ्री का होगा बेसिकली।
आगे कंटिन्यू कर दो इसके आगे, फिर ये अच्छा ऊपर भी एक ब्रांच आया, सॉरी माय फॉल्ट। फिर यहां पर भी वही सेम चीज रिपीट होगी, ऊपर भी एक ब्रांच आएगा, नीचे भी एक ब्रांच आएगा। आने दो यार, आने दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको जो है ना बच्चा लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में डाल दो। अब ऐसे आंसर को यहां पर देखो किसमें मैच हो रहा है, एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन, एक दो तीन एक दो तीन, मतलब तीन और चार पे attachment, three comma three four comma four, hexane वाला आंसर होगा। हेक्सेन है, हाँ सर, थ्री कॉमा थ्री नहीं है, थ्री फोर नहीं आंसर है, हेक्सेन है, हेक्सेन है, हेक्सेन है, डी आंसर करेक्ट। चिपका दो आंसर को, चिपका दो आंसर को, फ्रेम कर दो सीधा इसको अपने नजरों में, अपने दिल में जगह दे दो इसको। ऐसा क्वेश्चन है जो दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस में हर जगह पे ऐसा आया है क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। यस यस यस, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जिसका आंसर यहां पर सी वाले बहुत दिख रहे हैं भाई, जो सी वाले भाई थोड़ा सा और प्रैक्टिस करनी है, थोड़ा सा और मेहनत करना है। आपको लगा होगा ऑक्टेन नो डाउट, लेकिन ऑक्टेन है नहीं। बहुत से लोगों ने क्या किया, इसको देखो, ये उन्होंने क्या किया, ये मैं, मैं बताता हूं क्या किया उन्होंने। ये ब्यूटेन देखा ना, सीधा ब्यूटेन का डबल बना दिया। क्यों? सर ने बोला था ब्यूटेन का डबल बनाने का, डायरेक्ट ब्यूटेन का डबल सर बन गया आंसर। ऑक्टेन, ऑक्टेन कौन सा आंसर है? ऑक्टेन, ऑक्टेन दो है, थ्री फोर वाला मार्क कर दो, सर ने बोला है। गलतियां मत करो, ये ध्यान देना है आपको। अगला क्वेश्चन आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, लगभग बीस बाईस क्वेश्चन हमने ले लिए हैं और आपको बताते हुए बड़ी खुशी होगी कि अगला सेशन भी आपका Halogen Derivatives रहेगा और अगले सेशन में हम इस चैप्टर को ऑफिशियली खत्म कर देंगे। यस एवरीवन, मजा आ रहा है? Are you ready for the last question? Sir है क्या, लेकिन बोल रहा है कि चलो बताओ कौन सा फॉल्स स्टेटमेंट है, विच आंसर इज फॉल्स। इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट आपको पहचानना है, गलत गलत आपको बातें यहां पर चूज करनी है। क्या बोल रहे हो सर, हम अच्छे बच्चे हैं, हम गलत बातें नहीं चूज करते, हम सिर्फ अच्छी अच्छी बातें करते हैं। अरे गलत ऑप्शन चूज करना है जो हमारे लिए राइट बनकर निकलेगा। नहीं समझा है कि नहीं? हम बातें तो गलत निकालेंगे लेकिन हमारे लिए राइट आंसर रहेगा। एवरीवन एकदम रेडी है? यस यस यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, यस बहुत बढ़िया। पवन घिसना पड़ेगा मेरे भाई, घिसना पड़ेगा, ऐसे ही नहीं आता mhtcet, लेवल पे जाना पड़ता है, पढ़ाई करनी पड़ती है। यस, किसी किसी को लग रहा है अरे यार ये क्वेश्चन कहां से आ रहा है, वो समझ ही नहीं रहा है कहां से कर रहा हूं मैं, मेरा ना तो बोर्ड हुआ ना तो mhtcet हुआ है, लेकिन फिर भी मैं रोज मोटिवेशन लेक्चर देखता हूं, how to score seventy on seventy, how to get ninety nine percentile, बस सर वही देखता हूं, दिन निकल जाता है। बच्चे मोटिवेशन जो है ना आपको सिर्फ स्टार्ट करने के लिए हो सकता है, सस्टेन करने के लिए कभी मोटिवेशन काम नहीं करेगा। इस बात को एकदम जहन में बिठा लो अपने, मैं ओपनली बोल रहा हूं। मोटिवेशन जो होता है वो सिर्फ आपको एक चिंगारी जिसको बोलते हैं, एक आग जिसको बोलते हैं कि उसको स्टार्ट करने के लिए आपको मोटिवेशन चाहिए रहती है, वो आपको मिल जाती है। वो मोटिवेशन के जो लेक्चर्स आपको मिलते होंगे वहां से आपको स्टार्ट करना हो जाता है, और वो 99.99 परसेंटाइल बच्चे करते हैं, परसेंटाइल भी नहीं, परसेंट बच्चे स्टार्ट कर देते हैं।
लेकिन सर उसको एंड तक सस्टेन करना है उसी स्पीड से, ये 0.001% बच्चे कर पाते हैं। तो और उसके लिए कोई मोटिवेशन नहीं है। आप ये कहो कि सर हर दिन एक मोटिवेशन वाला वीडियो डालो तो तेरा टाइम पास है, मेरा टाइम पास है, कोई मतलब नहीं है। और कोई टीचर अगर ऐसा कर भी रहा है तो उसका भी टाइम पास है, या फिर वो टीचर को इतना बोलते ना कि आइडिया नहीं है कि यार सही तरीके से मोटिवेशन क्या होता है। मोटिवेशन मतलब बच्चों को सही गाइडेंस बता दो कि भाई क्या करना है तुझे। स्टार्ट अगर आपने कर लिया है और एंडिंग तक पहुंचना है तो बच्चा अंदर आपका जो बोलते हैं ना स्ट्रगल है वो आपको मेंटेन करना पड़ेगा। सर वो कहां से मेंटेन होगा? अपने घर में, अपने से जो बड़े लोग हैं, जो आपके घर में जो कमाते होंगे थोड़े बहुत, ठीक है, जो जॉब पे जाते होंगे, उनको देखो आप। अगर आपका कोई बड़ा भाई है जो कहीं पे जॉब कर रहा होगा, आपके डैडी कहीं पे जॉब कर रहे होंगे, अगर मम्मी कहीं पे जॉब कर रही है समझो, तो उनको देखो, आपको खुद मोटिवेशन समझ में आएगा क्या होता है। या हम, हमें देख लो यार, एक डेली लेक्चर ले रहे हैं, एक टाइम टेबल दिया तो उस टाइम पर हम आ रहे हैं आपके लिए, जो हमने आपको टाइम टेबल दिया उस टाइम टेबल पर हम आ रहे हैं। इसका मतलब कि हमने एक शेड्यूल दे दिया आपको और उस शेड्यूल पर हम अपने आप को वहां पर रख रहे हैं। बस ऐसे ही आपका शेड्यूल होना चाहिए। That is called as proper कि भाई एक तरह से डिसिप्लिन बोल सकते हो। कितना ज्यादा आप अपने आप को डिसिप्लिन मैनर में डाल रहे हो, यही आपका सही तरीके से मोटिवेशन होगा। अगर आप अपने आप को डिसिप्लिन रखते हो कि मैंने टारगेट किया है कि मैं इतने बजे उठूंगा तो मतलब उठूंगा, फिर बहाना नहीं चाहिए मुझे। डैडी जॉब पे जाते होंगे, मम्मी काम पे जाती होगी, बड़ा भाई काम पे जाता है, अगर वो बहाना मार के हफ्ते में 3 दिन घर पे बैठेगा तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा, निकाल देंगे जॉब वाले, भाई तुम अपना देख लो कहीं पर। लेकिन तुम्हें वो डर नहीं है, अरे मैं 3 दिन घर पे नहीं पढ़ूंगा तो क्या हुआ, चौथे दिन पढ़ लूंगा, जबकि तुम चौथे दिन भी वही करने वाले हो। इसलिए बच्चा स्टार्ट जो कर रहे हो ना उसको एंड तक लेकर जाओ। ट्रस्ट करो आप अलग लेवल पर जाओगे, अलग लेवल पर जाओगे। अभी भी आपके पास लगभग 60 से 70 80 दिन है, लगभग 80 दिन तो नहीं कहूंगा लेकिन 80 दिन अप्रोक्सीमेटली पकड़ लो। फुल दिसंबर, फुल जनवरी और फरवरी का भी कम से कम 20 दिन तो है ही आपके पास, तो 80 दिन लगभग आपके पास है। और अगर आप अच्छे से चैप्टर को करते हो, वन शॉट को यूटिलाइज करते हो, तो भी आप चैप्टर महीने भर के अंदर 45 दिन के अंदर पूरा चैप्टर खत्म कर लेंगे और शायद रिवीजन भी कर लेंगे। जो बच्चा कुछ शुरू नहीं किया है, मैं बोल सकता हूं कि वो भी एक अच्छे कैटेगरी में आ सकता है, एक अच्छे कैटेगरी में आ सकता है, अच्छा स्कोर कर सकते हो यार, अभी भी पॉसिबिलिटी है। Yes there is a possibility, yes there is a possibility, yes आया समझ में? यस आया समझ में बच्चा? अपने जहन में ये बिठा ले, अपने जहन में ये बिठा लो। Choose the false statement from the following. बोला है गलत चीज को यहां पर सही मार्क करो।
कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं सर, पहले बोलते गलत बताओ, फिर बोलते वही गलत तुम्हारा सही निकलेगा। चल क्या रहा है मार्केट में? चलो दिमाग चलाते हैं जरा। बोला है constant boiling HBr is used to preparation for alkyl bromide. Obvious सी बात है, एचबीआर को अगर मैं अल्कोहल से मिला दूँ तो ये क्या बनेगा बच्चा, ये बना देगा अल्काइल ब्रोमाइड। ये रहा अल्कोहल, ये रहा एचबीआर, इनको जब मैं आपस में मिलाऊँगा तो आंसर बन जाएगा आरबीआर, मतलब आंसर बन जाएगा हमारा आरबीआर, जो कि सही बात है, अल्काइल ब्रोमाइड बनेगा। Tertiary alcohol readily react with constant HCl in absence of zinc chloride, बिल्कुल सही है, because tertiary alcohol की खास बात यह होती है, जो टर्शियरी अल्कोहल होता है इस तरह से देख लो आप कि जब आप उसको एचसीएल से मिलाते हो तो ऑलरेडी ये बहुत हाईली रिएक्टिव होता है, तो यहाँ से बड़े आसानी से H2O निकलेगा और जो आपका आंसर है वो ऐसा बन जाएगा in absence of H ZnCl2 का, बिल्कुल सही जवाब। गुड यील्ड मतलब gives, good gives of alkyl halide may be obtained when alcohol reacts with NaI। Yes, ये प-, अब बोलेंगे सर NaI का तो कोई रिएक्शन ही नहीं है। NaI in H3PO4 का मतलब अल्कोहल को HI से मिलाया है, समझ में आया? ये कंडीशन याद रखने का। H2O बाहर, आंसर बन गया RI, क्या बाहर चला गया बच्चा? H2O बाहर चला गया। सर इसके बाद the order, अभी तक तीनों ऑप्शन सही मिले, हमको बोला फॉल्स वाला। The order of reactivity of alcohol with given halo acid is 1 degree, गलत जवाब। देखो यहां पर कौन एसिड से जल्दी रिएक्शन करेगा या ज्यादा रिएक्शन करेगा, तो हमको पता है कि order of alcohol, reactivity of alcohol जो होता है टुवर्ड्स एसिड वो होता है 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री, इसीलिए इसका जो राइट राइट आंसर होगा, राइट राइट जो आंसर होगा वो नंबर D होने वाला है। बोलो समझ में आया? सबको समझ में आया? कोई डाउट है? यस, कोई डाउट है बच्चा? यस, थोड़ा सा कमेंट जरा मैं लेना चाहूँगा। यस, टर्बिड सोल्यूशन मिलता है, बिल्कुल सही बच्चा, बहुत अच्छे। सर रिएक्शन के नाम याद नहीं रहते हैं, एक बच्चा बोल रहा है। तो बच्चा एक काम करना है आपको, रिएक्शन का नाम जो है ना तोड़ तोड़ के पढ़ना शुरू करो। मतलब, मतलब पहले प्रिपरेशन पढ़ो, उसके नाम एक जगह पे लिख लो क्या है। और बेस्ट अगर मैं बोलूं तो हमारी जो बुक आई है ना बुकलेट, उस बुकलेट में मैंने रिएक्शन वाला जो चैप्टर है ना उनका मैंने एक माइंड मैप जैसा बोल सकते हो, या फिर मैंने सिर्फ नेमिंग वाला ही नाम लिखा, मतलब सिर्फ टाइटल ही लिखा हुआ है, अंदर रिएक्शन नहीं लिखा है पूरा, सिर्फ टाइटल लिखा है, उसके अंदर क्या यूज करते हैं वो मैंने लिखा हुआ है। तो वो आपको बुक बहुत हेल्प कर सकती है, मैं आपको बोल सकता हूं। जिस बच्चे को नहीं पता उनको मैं बता दूँ, उनको मैं बता दूँ कि हमारी जो है ना बच्चा इस तरह से बुक है, जिसको नहीं पता है उनको बता दूँ हमारी इस तरह से बुक है, आपको तीनों बुक दिखा देता हूं मैं, फिजिक्स, Chemistry, मैथ्स, जी हाँ तीनों सब्जेक्ट की बहुत ही जबरदस्त तरीके से हमारे द्वारा बनाई गई बुक, मतलब हमारे कंटेंट, खुद के कंटेंट, ठीक है। टेक्स्ट बुक को नो डाउट हमने फॉलो किया हुआ है, हमने ट्राई किया कि हर एक कंसेप्ट को लिया जाए, हमने कोशिश की है बच्चा आपके लिए कि चीजों को सिंप्लीफाई वे में दिखाया जाए। फिजिक्स और मैथ्स में फॉर्मूले से भरा हुआ पूरा कंसेप्ट रहेगा, क्योंकि पूरे के पूरे चैप्टर में फॉर्मूले होते हैं। Chemistry में अगर फॉर्मूले की बात करेंगे तो सर हार्डली छह चैप्टर होते हैं जो फॉर्मूले वाले होते हैं, ठीक है। तो बाकी चैप्टर क्या ब्लैंक है? नहीं, बाकी चैप्टर में हमने कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट डाले हैं जो आपके लिए MHT-CET या बोर्ड लेवल पर भी आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। जैसे मैंने बोला रिएक्शन की बात किया, तो रिएक्शन का जो नेमिंग है वो मैंने डाल के रखा है, आपको थोड़ा सैंपल दिखाता हूं मैं चाहिए तो। जैसे एक चैप्टर खोल लेते हैं हम लोग ऐसे रेफरेंस के लिए, अल्कोहल वाला चैप्टर मैंने खोल लिया समझो, ठीक है। तो आपको दिखाना चाहूंगा कि अल्कोहल वाले में क्या है, आप देख सकते हो यहाँ पर क्लियरली आपको दिखाई देगा। देखो मैंने कैसे लिखा है। अच्छा अल्डिहाइड कीटोन वाला चैप्टर है, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं, अल्डिहाइड कीटोन ही रहने दो। अल्डिहाइड कीटोन वाला चैप्टर देख बच्चा, यहाँ पर क्या लिखा है मैंने, आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे जरा चेक करो तो अच्छे से दिखाई देगा। तो preparation of aldehyde and ketone, उसमें लिखा फ्रॉम अल्कोहल, क्या लिखा बच्चा, फ्रॉम अल्कोहल। फिर वहां पे लिखा वन डिग्री, फिर एरो पे लिखा है पीसीसी, फिर आगे बन रहा है अल्डिहाइड। इसका मतलब कि आपने ये बुकलेट को पढ़ लिया ना तो आपके 99% रिएक्शन का टेंशन खत्म। क्यों सर? क्योंकि शॉर्टकट में यहां पर हमने आपको दिया है कि भाई ये टाइटल लर्न करना शुरू कर, यहां से पूरा एक साथ देखते हो तो कंफ्यूज होता है। यहां पर आपको दिखाऊं अल्डिहाइड कीटोन कितने पेज में हो गया है, एक दो तीन पेज में हमारा पूरा अल्डिहाइड खत्म हो गया, मतलब आगे पीछे करके तीन पेज में। सोचो तीन पेज में पूरा अल्डिहाइड कीटोन एंड कार्बोक्सिलिक मैंने पूरा खत्म कर दिया है। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज्यादा ये इंपॉर्टेंट ये बुकलेट होने वाला है आपके लिए। सर ये बुकलेट हमको कैसे मिलेगा, क्या कोई तरीका है बुकलेट लेने का? बिल्कुल तरीका है। बहुत जल्दी हमारी बुकलेट से रिलेटेड एक बैच आ रही है, जिसे आप एक वेबसाइट के थ्रू जो आपको बहुत जल्दी अनाउंस की जाएगी, वहां से आप बुक को परचेस कर सकते हैं। आप पेमेंट कर कर आप वहां से बुक को अपने घर पर ऑर्डर करवा सकते हैं। आपको कोई डिलीवरी चार्जेस अलग से पे नहीं करना होगा, जो भी अमाउंट रहेगा वो उसी के अंदर इंक्लूड रहेगा आपके। आ, बोलते हैं ना कि जो हम बुक आपको दे रहे हैं, और एकदम मिनिमल कॉस्ट में रखा है। जनरली इन सब बुक, बुक अगर आप जाएंगे मार्केट में ढूंढने के लिए तो एक एक बुक का तीन सौ चार सौ रुपए एक एक बुक का लेते हैं लोग, लेकिन तो बच्चा उसके लिए एकदम मिनिमल सी फीस में हमने लॉन्च किया है टॉपर्स प्रो बैच, जो हमारा Allabout chemistry ऐप पर चल रहा है। ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, दो अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है, कुछ कुछ चैप्टर हो चुके हैं। अगर जिन्होंने अभी तक एनरोल नहीं किया है आप जाइए और एनरोल कीजिए। इसलिए एनरोल करने के लिए बोल रहा हूं because जब एक पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा ना बच्चा, तो फिर आपको भी लगेगा अरे यार मैं मिस कर दिया। फिर बच्चे टॉपर प्रो लेते हैं क्योंकि टॉपर क्रैश कोर्स चाहते कि यार वो मिल जाए हमको। सही मायने में टॉपर प्रो जो है ना इंपॉर्टेंट क्यों है, because crash course आपको उसके लिए कुछ पे नहीं करना है, बुकलेट के लिए कुछ पे नहीं करना है, टेस्ट सीरीज के लिए कुछ पे नहीं करना है। लोग क्या करते हैं, क्रैश कोर्स निकालेंगे, फिर बोलेंगे चलो अच्छा इसके लिए पे करो उसके लिए पे करो। यहां पर कुछ नहीं, यहां पर एक डिटेल कोर्स है जहां पर डिटेल में चल रहे हैं, साथ में ऐसे क्विक रिवीजन भी पीछे से चल रहे हैं। तो जो एरर का स्कोप है ना बच्चा, जीरो हो जाता है एकदम गायब, किसी एंगल से एरर नहीं मिलेगा आपको, आपके कंसेप्ट में किसी एंगल से आपको डाउट नहीं आएगा। ये सोच लो मैं क्या बोल रहा हूं।
समझे? तो बहुत जबरदस्त हमारा टॉपर्स प्रो बैच है और ये सिर्फ एक सब्जेक्ट के लिए नहीं है, फिजिक्स, Chemistry और मैथ्स तीनों के लिए आपको अलग अलग ऐप पर मिलेगा। फिजिक्स के लिए आपको मिलेगा पीजीएमएन ऐप के ऊपर, Dinesh Sir का ऐप है Dinesh Sir ऐप मैथ्स के लिए, और Chemistry के लिए Allabout chemistry ऐप पर जाकर एनरोल कर सकते हैं। बहुत ही डेडिकेटेड बैच, मैं ये लिख कर दे सकता हूं, महाराष्ट्र में अगर कोई बैच है जिसके ऊपर आप आंख बंद करके ट्रस्ट कर सकते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ Dinesh Sir की टीम के द्वारा बनाया गया बैच। टॉपर्स के जितने भी बोलते हैं ना कि वेरिएंट है, चाहे टॉपर्स प्रो हो, चाहे वो टॉपर रिकॉर्डेड हो, चाहे वो टॉपर का क्लास कोर्स हो, चाहे वो टॉपर प्रो हो, उनसे निकलने वाले हर एक वेरिएंट पे आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो। कहीं पर भी क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं की जाती है। जितना बोलते हैं, जितना कहते हैं, उससे कहीं ज्यादा देते हैं। बुकलेट हम अपने टॉपर के बच्चों को फ्री में दे रहे हैं, हमने कोई कमिटमेंट नहीं किया था, कोई वादा नहीं लिया था उनसे, लेकिन फिर भी सारे बच्चों को हम फ्री ऑफ कॉस्ट में वो चीज दे रहे हैं। तो आप समझ सकते हो कि जब आप हमसे जुड़ेंगे तो आपको खुद एक अंदाजा होगा कि यार क्या चीज मिल रही है हमको। मिलते हैं अगले सेशन में जो कि होने वाला है हमारा नेक्स्ट वीक में, अगेन वेडनेसडे थर्सडे, ये दो दिन का टाइम एकदम फिक्स कर लो। हमारी कोशिश रहेगी कि हर एक हफ्ते में एक एक चैप्टर को हम अच्छे से डिटेल तरीके से, जैसे मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ एक एक क्वेश्चन को, वैसे करते हुए हम कर, आगे बढ़े। और जो इसके बेसिक लेक्चर होंगे कि सर हमको चैप्टर में बताइए क्या पढ़ना है या क्या करना है, तो उसके लिए eklavya 1.0, EKLAVya 2.0, EKLAVya 3.0, इसका प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जो है कि कर सकते हैं। मिलते हैं बैच में, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आप चैनल पे नए हो, बिल्कुल नए हो, सर अभी अभी मैंने देखा है आप पढ़ा रहे थे, मैं देख रहा था, अच्छा लगा मुझे, ठीक है, पसंद आ रहा, अच्छा कर रहे हो, तो भाई हमको एक मोटिवेशन चाहिए आपसे, एक मोटिवेशन चाहिए कि बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आप ट्राई करो कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो आपके जैसे जो आपके दोस्त मित्र यार हैं उनको भी आप चैनल का लिंक फॉरवर्ड कर सकते हो, बता सकते हो कि भाई ये चैनल है तेरे लिए, ट्रस्टेबल चैनल है, यहां पर तू आ जा, यहां पर चीजें मिलने वाली हैं। शिफ्ट एनालिसिस तक आपका साथ देने वाले हैं, याद रखना। उसके आगे भी इंजीनियरिंग के कोर्सेज हमारे चलते हैं जहां पर आपको बहुत सारे गाइडेंस और चीजें मिलती रहेंगी। तब तक के लिए मिलते हैं, चलो बाय एवरीवन, बाय बच्चे, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, चलो बाय।